Hello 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 everyone, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हो, mentally and physically fit and fine. तो दोस्तों जबरदस्त हमारा रहा कल का सेशन। कल के सेशन में हम लोगों ने बड़े प्यारे प्यारे बहुत ही सुंदर सुंदर क्या क्वेश्चन बनाए इंस्टीट्यूट ने, लवली क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे। अराउंड, uh, 25 के आसपास हम लोगों ने क्वेश्चन देखे और आज हम लोग कारवां शुरू कर रहे हैं। आज भी टारगेट करते हैं 30 के आसपास, हो सके थोड़े ज्यादा भी करें, 30 के आसपास हम लोग क्वेश्चन करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो बहुत प्यारा सा माहौल बन रहा है, इसके अंदर हम बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस देख रहे हैं, उसका इंटरप्रिटेशन हम लोग देख रहे हैं, उसका की पॉइंट क्या हम लोग देख रहे हैं, वो समझ रहे हैं, और फिर उसके आंसर्स को समझना कैसे, याद कैसे रखना है वो भी हम लोग देख रहे हैं दोस्तों। आइए नाउ आइए हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके थे, वी हैव ऑलरेडी कवर्ड, हम ऑलरेडी कवर कर चुके थे आपके बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस एस क्यू सी 1 के, आपके बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन एस ए 220 के, एस ए 240 के। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग चैप्टर 2 को ही, चैप्टर 2 को ही हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। मैं आप सब लोगों को बता दूं, मैं आप सब लोगों को बता दूं कि हम लोग जो क्वेश्चंस कर रहे हैं एक सीक्वेंस में कर रहे हैं। We are doing questions in a sequence. जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो लिस्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट है, उसके ही सीक्वेंस में हम लोग कर रहे हैं दोस्तों। वही सीक्वेंस में हम लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, जाइए, आ, उस लिंक पे रजिस्टर करवाइए। रजिस्टर करने के बाद में स्टूडेंट्स लॉगिन पे जाइए, स्टूडेंट्स लॉगिन में जाइए, स्टूडेंट्स लॉगिन के अंदर आपको कोर्स कंटेंट मिलेगा, उसमें कोर्स मटेरियल मिलेगा, वहां पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट मिल जाएगी। और मेरे जो हैंड रिटन नोट्स है, मेरे जो हैंड रिटन नोट्स है जो मैं क्लास में लिखता रहता हूँ, वो भी आपको वहां पर मिल जाएंगे। ठीक है, तो उसका पूरा फायदा उठाइए। यही सीक्वेंस पे हम लोग चलने वाले हैं। तो अगर कोई बच्चा पहले से क्वेश्चंस को देखना चाहता है या फिर समझना चाहता है कैसे हम लोग चल रहे हैं, तो वो लिस्ट आप फॉलो करिए। वही लिस्ट में हम, वही सीक्वेंस में हम आगे बढ़ेंगे। चैप्टर 1 से लेके चैप्टर 19 तक हम लोग जा रहे हैं और डेली बेस पे 30 के आसपास क्वेश्चंस हम लोग टारगेट कर रहे हैं। ठीक है, आइए आज का पहला क्वेश्चन ऐसे 250 के ऊपर, 250 के ऊपर। While verifying the employer record, it was found that major portion of the labor employed was child labor. Child labor था. On requesting the management, the auditor was told that it was outside his scope of financial to look into the compliance with other laws. वो बोले हमारे स्कोप में नहीं है अदर लॉज। ठीक है, comment in accordance with relevant standards on auditing. देखिए बहुत सिंपल सा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे बहुत सिंपल सी बात है। सबसे पहले आपको रेफरेंस देना पड़ेगा, एस ए 250, एस ए 250 का रेफरेंस देना पड़ेगा, उसका पूरा नाम देना पड़ेगा, उसके बारे में कुछ बातें बोलनी पड़ेगी। पहले रेफरेंस आएगा, रेफरेंस के बाद में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंटेंट है वो आप बताएंगे, आप बताएंगे, ठीक है, आप बताएंगे कि S A two fifty, S A two fifty, S A two fifty बोलता है ऐसे 250 लॉ को दो इसमें डिवाइड करता है। ऐसे लॉ जिसका डायरेक्ट इफेक्ट है, ऐसे लॉ जिसका डायरेक्ट इफेक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर, डायरेक्ट इफेक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर, जो कुछ इंडस्ट्री स्पेसिफिक लॉज होते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट के वाले लॉ होते हैं, या फिर आपका इनकम टैक्स होता है, आपका प्रोविजन होता है, डायरेक्ट अमाउंट पे इंपैक्ट है। ऐसे लॉ जिसका डायरेक्ट इफेक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर, उसका क्या चेक करना पड़ता है? कंप्लायंस। डायरेक्ट इफेक्ट का आपको कंप्लायंस चेक करना पड़ता है। जितनी चाहे उतनी audit प्रोसीजर लगा लीजिए, डिटेल में लिस्ट लेकर बैठिए और देखिए सारे इंपॉर्टेंट सेक्शन का कंप्लायंस हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आपको यहां पर बताना पड़ेगा कि ऐसे 250, ऐसे 250 चीजों को दो इसमें बांटता है। एक होता है आपके डायरेक्ट इफेक्ट वाले लॉज, डायरेक्ट इफेक्ट वाले लॉज जिनका कंप्लायंस चेक करना पड़ता है, जिनका कंप्लायंस चेक करना पड़ता है। और एक होता है आपके अदर लॉज, आपके अदर लॉज, ये अदर लॉज का मटेरियल इफेक्ट हो सकता है, मटेरियल इफेक्ट हो सकता है बिजनेस के ऊपर और बहुत बड़े अमाउंट के पेनाल्टीज आ सकती है, ठीक है, जिनका मटेरियल इफेक्ट हो सकता है, मटेरियल इफेक्ट हो सकता है। यहां पे हमको नॉन कंप्लायंस चेक करना पड़ता है। नॉन कंप्लायंस सर इसका मतलब क्या हुआ? डायरेक्ट इफेक्ट में डायरेक्ट इफेक्ट में कंप्लायंस चेक करना है, मतलब जितने इंपॉर्टेंट सेक्शन सब लेकर बैठेंगे, उसकी इंक्वायरी करेंगे, उसका इंस्पेक्शन करेंगे, ठीक है, उसके डॉक्यूमेंट्स आप देखेंगे, सब कुछ करेंगे कंप्लायंस चेक करने के लिए। नॉन कंप्लायंस में हम सिर्फ दो चीजें करते हैं, हम लोग इंक्वायरी करते हैं कि भाई ये जो, ये जो लॉज है इसका कोई नॉन कंप्लायंस तो नहीं है, इसका कोई नॉन कंप्लायंस तो नहीं है, इसके बारे में हम पूछताछ करते हैं कंपनी के मैनेजमेंट से, टीसीडब्ल्यूजी से, लीगल हेड से, इन सबसे इंक्वायरी हम लोग करते हैं। और इसके बाद में करस्पॉन्डेंस, जितना भी लेटर एक्सचेंज कम्युनिकेशन हो रहा है कंपनी और लीगल अथॉरिटीज के बीच में, ठीक है, जितना भी करस्पॉन्डेंस हो रहा है कंपनी और लीगल अथॉरिटीज के बीच में, यहां पे हम लोग उसको स्टडी करते हैं, एनालाइज करते हैं, यहां स्टडी करते हैं, एनालाइज करते हैं, कहीं पे कोई नॉन कंप्लायंस तो नहीं है। बस ये दो चीजें, ठीक है। तो ऐसे 250 हमको डायरेक्ट इफेक्ट वाले लॉज है उस पे भी फोकस करने के लिए बोलता है, और जो अदर लॉज है उस पे भी फोकस करने के लिए बोलता है, दोनों को बोलता है, तो दोनों हमारे स्कोप में आते हैं, ठीक है। माना कि चाइल्ड लेबर का कोई डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर, लेकिन कल जाके इनका लाइसेंस हो सकता है कैंसिल हो जाए, कल जाके हो सकता है हेवी पेनाल्टी उनके ऊपर हो जाए, कोई बहुत बड़ी लिटिगेशन इनके ऊपर हो जाए, बड़े कॉन्सिक्वेंसेस आ जाए, तो ये अदर लॉज में आता है, ये अदर लॉज में आता है और उसका भी नॉन कंप्लायंस चेक करना पड़ता है और ऐसे चेक करना पड़ता है नॉन कंप्लायंस। तो आपको उन्होंने भी सेम चीज की है, they have done exactly, they have done exactly same चीज, और इसको अदर लॉ बोला हुआ है, ठीक है, अदर लॉ बोला हुआ है।
तो आप पहले रेफरेंस देंगे, रेफरेंस देने के बाद में एसए 250 का ये कॉन्सेप्ट बताएंगे, डायरेक्ट इफेक्ट, डायरेक्ट इफेक्ट वाले लॉज, डायरेक्ट इफेक्ट वाले लॉज और अदर लॉज वाला आप बताएंगे। फिर आप केस को डिस्कस करेंगे और बोलेंगे बिल्कुल हमारे स्कोप में आता है, 100% हमारे स्कोप में आता है, it is within our scope. तो आपका जो कंटेंशन है, आपका जो कंटेंशन है, आप जो बोल रहे हो, ठीक है, कि हमारे स्कोप में नहीं आता, ये बिल्कुल गलत है, it is within our scope. और एक चीज इंश्योर करना चाहिए प्रॉपर अकाउंटिंग और प्रोविजन है, जितने भी cost, fine, litigation, other consequences है, जिसका भी मटेरियल इफेक्ट अगर नहीं हो करोगे तो हम मॉडिफाई कर देंगे, नहीं करोगे तो हम मॉडिफाई कर दोगे। लेट्स फ्रीज गाइस, इसको फ्रीज करते हैं इस आंसर को। लेट्स फ्रीज गाइस, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, ठीक है। सिंपल सा सवाल था, मई 23 मॉक का है, मई 23 मॉक का एक क्वेश्चन है, आपको ये बताना है कि भाई एसए 250 एप्लीकेबल है, वो दो तरह के लॉज की बात करता है, एक में कंप्लायंस चेक करना होता है, एक में नॉन कंप्लायंस चेक करना होता है। नॉन कंप्लायंस चेक करने के दो तरीके होते हैं, इंक्वायरी और करस्पॉन्डेंस। लिमिटेड audit प्रोसीजर्स को लगाया जाता है, ठीक है। केस को डिस्कस करोगे, बताएंगे हमारे स्कोप में। आगे और एक चीज आप बात करोगे, और एक चीज आप बात करोगे कि आप देखोगे प्रॉपर अकाउंटिंग हुई है कि नहीं हुई है, प्रॉपर अकाउंटिंग, प्रॉपर अकाउंटिंग हुई है कि नहीं हुई है। इफ नॉट तो फिर आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा, आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा अपने ओपिनियन को। तो लवली क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, एक बार देखा हुआ होना चाहिए तो एग्जाम में क्लिक हो जाएगा। नाउ आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन दोस्तों, आ, ये, ये जो क्वेश्चन है, दिस क्वेश्चन, ये पुश्तैनी क्वेश्चन है, पुश्तैनी। अगर आप देखोगे मई 16 एग्जाम, 17 स्टडी मटेरियल, 18 आरटीपी, 18 एग्जाम, 20 एग्जाम, एक रेज हुआ करता इसका कुछ सालों पहले, अभी 2-3 साल में फिर स्टडी मटेरियल 21, नवंबर 21 मॉक पेपर, मई 23 एमटीपी, फिर से इसकी एंट्री हो रही है दोस्तों, फिर से इसकी एंट्री हो रही है। अच्छा, और एक मजे की बात बता दूं, और एक मजे की बात बता दूं, ठीक है, कि ये क्वेश्चन आपके नए स्टडी मटेरियल में नहीं है, ये क्वेश्चन आपके नए स्टडी मटेरियल में नहीं है। देखिए ऐसा भी होता है, इसलिए कॉन्सेप्ट बुक, इसलिए कॉन्सेप्ट बुक और क्वेश्चन बैंक दोनों करना बहुत जरूरी होता है दोस्तों, ठीक है। कॉन्सेप्ट बुक तो करना ही है, जैसे अब हमारी audit टाइटेनियम बुक कॉन्सेप्ट वो तो करना ही होता है, लेकिन साथ में, साथ में जो क्वेश्चन बैंक है, क्वेश्चन बैंक के अंदर आप ऐसा मानकर चलिए आपको 5 से 10% नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे, 5 से 10% नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे ऑल टुगेदर, ठीक है। ऑल टुगेदर आपको 5 से 10% नए कॉन्सेप्ट मिलेंगे और वो नए कॉन्सेप्ट भी आपको फोकस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है। यहाँ पे क्वेश्चन बोला है identifying indicators of non, non compliance.
गाइड करिए इंडिकेटर्स ऑफ नॉन कंप्लायंस, ठीक है, क्या क्या इंडिकेटर्स होते हैं of non compliance, indicators of non compliance. दोस्तों आप audit में जाएंगे, कौन सी चीजें देखकर आपको ऐसा लगेगा कि नॉन कंप्लायंस हुआ है, कौन सी चीजें देखकर आपको ऐसा लगेगा कि नॉन कंप्लायंस हुआ है, ठीक है, वो इंडिकेटर्स बताइए, वो इंडिकेटर्स बताइए। ऐसे 250 के अंदर लिस्ट दी हुई है, अगर ऐसी चीजें आपको दिखे ना तो समझ जाना नॉन कंप्लायंस है। तो हम लोगों ने उसका एक, अ, शॉर्टकट बनाया, पपेट शो, कठपुतलियों का शो पता होता है ना, पपेट शो, जाओ जाके देखो पपेट शो, जाओ जाकर देखो पपेट शो, आपको समझ में आ जाएगा इंडिकेटर्स ऑफ नॉन कंप्लायंस, कोई नॉन कंप्लायंस है क्या, आपको जाके समझ में आ जाएगा, ठीक है। C stand for country, C stand for country. अगर आप देखें, अगर आप ऐसा देखें कि भाई goods and services, goods and services एक देश से आ रहे हैं और पेमेंट कोई दूसरे देश में है, अरे ऐसा अजीबोगरीब क्यों? गुड्स एंड, ठीक है, payment of goods and services एक देश को हो रहा है, payment of goods and services Australia को हो रहा है, लेकिन गुड्स असलियत में चाइना से आ रहा है। अगर आप ऐसा होते हुए देख रहे हैं, मतलब दाल में कुछ काला है, मतलब दाल में कुछ काला है, हो सकता है कि कस्टम्स एक्ट का नॉन कंप्लायंस हो। It is very much possible कि कस्टम्स एक्ट का नॉन कंप्लायंस हो। C is for country, country से आपको क्लिक होना चाहिए। पेमेंट एक देश को हो रहा है, गुड्स कहीं और से आ रही है, गड़बड़ है, शक हो रहा है, हो सकता है कस्टम्स एक्ट को बाईपास किया गया हो, कस्टम एक्ट को तोड़ा गया हो, मरोड़ा गया हो, वहां पे नॉन कंप्लायंस है। फिर सी स्टैंड फॉर कैश। भाई साहब बहुत सारे बहुत बड़े बड़े कैश परचेसेस है, अनयूजुअल कैश परचेस है, बहुत बड़े मात्रा में कैश परचेस किया गया है। कैश परचेस होता क्यों है? कैश परचेस, कैश पेमेंट्स में समझ में नहीं आता किसको कैश पे किया है एग्जैक्टली, कैश समझ में नहीं आता एग्जैक्टली किसको कैश पे किया है और क्यों कैश पे किया है। बहुत सारे इलीगल पेमेंट्स ऐसे ही किए जाते हैं। हो सकता है ये ब्राइब भी हो, it is very much possible कि ये ब्राइब भी हो। तो जब भी आप देखें कि कैश परचेसेस है, अनयूजुअल कैश परचेसेस है, it is chances that is paid for illegal payments, वापस it is a indicator that it's a non compliance of law, ठीक है। Puppet, P stand for payment for unspecified services. अरे भाई साहब payment, payment for unspecified services, ठीक है, पेमेंट किया जा रहा है, पेमेंट किया जा रहा है, लेकिन पेमेंट किया जा रहा है खास करके रिलेटेड पार्टीज को, एम्प्लॉइज को, पेमेंट कर रहे हैं लोगों को पता है एग्जैक्टली किसको पे कर रहे हैं, लेकिन नेचर ऑफ सर्विसेज क्लियर नहीं है, nature of services reason clear नहीं है, ठीक है। आपके कंपनीज एक्ट, बहुत सारे एक्ट में लिखा है, इनको अगर पेमेंट करना है तो पहले प्रायर अप्रूवल, प्रायर अप्रूवल लगेंगे, परमिशंस लगेंगे, प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। पेमेंट किया है लेकिन जानबूझ के नेचर नहीं बता रहे हैं, नेचर नहीं बता रहे हैं, डिटेल्स नहीं बता रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि कंपनीज एक्ट का नॉन कंप्लायंस हो जाए। पेमेंट करना लेकिन नेचर नहीं स्पेसिफाई करना, कुछ तो गड़बड़ है। It is a indicator that companies act का नॉन कंप्लायंस है। पपेट शो, अनऑथराइज्ड ट्रांजैक्शंस।
आप देख रहे हो कि ट्रांजैक्शन हो चुके हैं, आप देख रहे हो ट्रांजैक्शन हो चुके हैं दोस्तों, ट्रांजैक्शन हो चुके हैं, लेकिन किसी सीनियर का ऑथराइजेशन ही नहीं है। जानबूझकर जब भी कोई अजीबोगरीब ट्रांजैक्शन होता है, इलीगल ट्रांजैक्शन होता है, प्रॉब्लमेटिक ट्रांजैक्शन होता है, कोई अपनी सिग्नेचर नहीं करना चाहता, कोई अपनी सिग्नेचर नहीं करना चाहता, कोई उसमें फंसना नहीं चाहता है। Again it is a indicator of non compliance, किसी लॉ का नॉन कंप्लायंस है। प्राइजेस, प्राइजेस बहुत कम या ज्यादा है भाई, प्राइजेस बहुत कम या ज्यादा है, ठीक है। दुबई से माल खरीद रहे बेचे, प्राइजेस बहुत कम या ज्यादा है। अगर प्राइजेस बहुत कम या ज्यादा है, ठीक है, इट इज साफ साफ इंडिकेटर है, हो सकता है कि हम इनकम टैक्स लॉ को तोड़ रहे हो, इंडिया के प्रॉफिट्स को दुबई में हम ट्रांसफर कर रहे हो, it is a indicator of non compliance. Puppet, A stand for agent fees, ठीक है, एजेंट फीस बहुत एक्सेसिव पेमेंट है, एक्सेसिव एजेंट के पेमेंट है। बहुत सारे लॉ रूल्स रेगुलेशन के अंदर एजेंट फीस के ऊपर अपर लिमिट है, रिस्ट्रिक्शन है, इतना ही पे कर सकते हैं। अगर एक्सेसिव पे करे, जैसे इंश्योरेंस के अंदर भी है, तो हो सकता है it's a non compliance of law, ठीक है। पपेट ट्रांजैक्शंस है, ट्रांजैक्शन विद क्या, टैक्स हेवंस, टैक्स हेवंस को आपने मार्क करना चाहिए, T is for track tax havens. भाई साहब टैक्स हेवंस, आ, मॉरिशस के साथ, मॉरिशस के साथ में, लग्जमबर्ग के साथ में बहुत सारे ट्रांजैक्शन है टैक्स हेवन से, जहां पे लॉज बहुत वीक है, हो सकता है नॉन कंप्लायंस हो। एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज, भाई साहब फॉरेन एक्सचेंज के डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है, हो सकता है फेमा का नॉन कंप्लायंस हो। Let's please guys see puppet, country अलग, पेमेंट अलग, नॉन कंप्लायंस हो सकता है। बहुत बड़े बड़े कैश पेमेंट पता नहीं किस चीज के लिए पे करें, नॉन कंप्लायंस हो सकता है। पेमेंट है ठीक है, लेकिन पता नहीं क्यों पेमेंट कर रहे हैं, नॉन कंप्लायंस हो सकता है। अनऑथराइज ट्रांजैक्शन है, जानबूझ के लोगों ने साइन नहीं की, नॉन कंप्लायंस हो सकता है। प्राइसेस बहुत कम ज्यादा, नॉन कंप्लायंस हो सकता है। एजेंट की फीस बहुत कम ज्यादा, नॉन कंप्लायंस हो सकता है। टैक्स हेवंस का ट्रांजैक्शन नॉन कंप्लायंस हो सकता है। Exchange, exchange control document, exchange control documents नहीं है, नॉन कंप्लायंस ऑफ फेमा हो सकता है। गाइस ये बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है, बहुत फेमस, बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है दोस्तों। मई 23 मॉक के अंदर आया हुआ है, मई 23 मॉक में आने के चांसेस, फिर से वार्म अप हो रहा है। इतना प्य-, इतना फेमस था एक जमाने में, इतना फेमस था एक क्वेश्चन, ठीक है, इतना फेमस था, खटाखट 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 आ रहा था। अभी वापस बीच में कुछ साल गायब हो गया, वापस आने के चांसेस बन रहे हैं। जैसी मई 23 मॉक में इसकी एंट्री हुई, मई 23 मॉक में इसकी एंट्री हुई, आने के चांसेस बढ़ गए दोस्तों। इतना ही नहीं, और ये तो मैंने सी पपेट करके ये इंडिकेटर्स है, इसके अलावा नॉन कंप्लायंस होने के बाद में क्या होगा, ठीक है, और, और भी इंडिकेटर्स है। देखो कुछ इंडिकेटर्स को मैंने शॉर्टकट में डाल दिया, कुछ इंडिकेटर्स को, कुछ इंडिकेटर्स को मैंने शॉर्टकट में कुछ इंडिकेटर्स को मैंने शॉर्टकट में डाल दिया। अब कुछ इंडिकेटर्स जो है पोस्ट नॉन कंप्लायंस मैटर्स मैं बोल रहा हूं, post non compliance matters, post non compliance matters मैं बोल रहा हूं, मतलब क्या, अब ये कुछ फ्लो में आ गए। नॉन कंप्लायंस के बाद में क्या होता है, आपके अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशंस होंगे। तो अगर बहुत सारे इन्वेस्टिगेशंस हो रहे हैं, अलग-अलग अथॉरिटीज आपके अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, इंडिकेटर ऑफ नॉन कंप्लायंस। फिर आप क्या करते हो, लॉयर्स को अपॉइंट करते हो, आप बहुत सारे लॉयर्स को अपॉइंट करो, लीगल फीस पे कर रहे हो, इंडिकेटर ऑफ नॉन कंप्लायंस। फिर अचानक आपके कंपनी के अंदर बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स गायब हो जाते हैं, audit ट्रेल गायब हो जाता है, अगेन ये छुपाया गया है, it is indicator of non compliance. Media में आपकी बुराई होती है, इंडिकेटर ऑफ नॉन कंप्लायंस। ऐसे भी आप चीजों को, फिर बचे हुए चीजों को ऐसे याद रखिए, हाँ नॉन कंप्लायंस के बाद इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, उसके बाद लॉयर्स को अपॉइंट करते हैं, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स गायब किए जाते हैं, मीडिया वाले बुराई करते हैं, और again these are indicators of non compliance. तो फिर हम लोगों ने, ठीक है, हम लोगों ने आधे इंडिकेटर्स को सी पपेट में देखा और थोड़े इंडिकेटर्स को, ठीक है, एक सीक्वेंस में देखा, एक फ्लो में देखा। दोस्तों इसमें से अगर आप 70% भी लिख देते हो, 70% भी लिख देते हो, सामने वाला खुश हो जाएगा, सामने वाला खुश हो जाएगा, अरे वाह, ठीक है, क्या किया है। Guys if you are loving it, ठीक है, मैंने आपको बोला कि इसमें हम लोग बड़ा प्यारा पूरी अपनी एनर्जी सब कुछ इसमें लगाते हैं हम लोग, और ये मेहनत सिर्फ एक दो घंटे की नहीं होती है, ये क्वेश्चन बैंक को रेडी करवाया जाता है, उसकी research किया जाता है, बहुत सोचा जाता है। अगर ऐसा आपको बहुत मजा आ रहा है तो ठीक है, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। लेक्चर होने के बाद में कमेंट्स में, कमेंट्स में जाके कमेंट जरूर करिए और आपके फीडबैक जरूर देते रहिए, ठीक है। Now guys come on come on come on come on come on. अब देखिए यहां पर वापस चाइल्ड लेबर की बात आई है, चाइल्ड लेबर की बात आई है। नाउ नॉन कंप्लायंस, अगर सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस या एक्चुअल नॉन कंप्लायंस है, सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस है, एक्चुअल नॉन कंप्लायंस है, मई 22 आरटीपी में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, स्टडी मटेरियल 23 में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, मई 22 आरटीपी में भी ये क्वेश्चन आया है, स्टडी मटेरियल 23 में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। दोस्तों ये क्वेश्चन और जो पहले वाला क्वेश्चन हमने देखा था, ये क्वेश्चन और पहले वाला क्वेश्चन जो हम लोगों ने देखा था दोस्तों, ठीक है, ये, ये एकदम सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है सर। फिर दोनों के आंसर बिल्कुल, यही तो महानता है इंस्टीट्यूट की, यही तो महानता है इंस्टीट्यूट की, कभी-कभी ये लोग ऐसा करते हैं। पहला क्वेश्चन बिल्कुल वापस चाइल्ड लेबर की बात है, क्या हमारे स्कोप में आता है क्या? चाइल्ड लेबर की बात है, क्या हमारे स्कोप में आता है क्या? दूसरे क्वेश्चन के अंदर भी, ठीक है, दूसरे क्वेश्चन के अंदर भी most of the labours, most same चीज है, एज बिटवीन 11 12, और यहां पे लोग बोल रहे हैं कमेंट करिए, कमेंट करिए कि ये हमारे स्कोप में आता है कि नहीं आता है, कमेंट करिए कि हमारे स्कोप में आता है कि नहीं आता है। सर हम तो अभी ऊपर पढ़ कर आए कि हमारे स्कोप में आता है कि नहीं आता है, ठीक है। इंस्टीट्यूट ने अलग-अलग समय पे अलग-अलग आंसर्स दिए हुए, लेकिन ब-, बात करता हूं उसके ऊपर, आता हूं मैं उसके ऊपर। अभी जो प्यारा क्वेश्चन है, जो प्यारा क्वेश्चन, ये नए स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन आया, ये नए स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन है, ठीक है, कि भाई जीएसटी के अथॉरिटीज नोटिस इशू कर रहे हैं कि आप नोटिस इशू कर रहे हैं, नोटिस इशू कर रहे हैं कि आपने फेक इनवॉइसेस पूरे मार्केट में चलता है, पूरे मार्केट में चलता है फिक्टिशियस इनवॉइसेस। तो बेसिकली क्लाइंट के against GST department notices issue कर रहा है, कार्रवाई इशू कर रहा है कि फेक इन्फ्लुए-, फेक, फेक इनवॉइसेस है, फेक इनवॉइसेस है, करेक्ट। तो क्या ऑडिटर को कुछ करना पड़ेगा क्या? क्या ऑडिटर को कुछ करना पड़ेगा क्या इस पर्टिकुलर सिचुएशन में? Whether auditor to do something. Now listen guys, ठीक है, अब इसका जवाब हमको कैसे देना है, तो आप देखिए, ठीक है, मैं बोलूँगा कि हमेशा अपने आंसर को हायर साइड पर रखिए। हायर साइड में मतलब ज्यादा पॉइंट्स आप इंक्लूड करिए, आप ज्यादा, ज्यादा पॉइंट्स आप इंक्लूड करिए, ठीक है। तो मैं ऐसा आपको बोलूँगा कि अगर आपको कोई भी केस आता है, अगर आपको कोई भी केस आता है जहाँ पे सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस या एक्चुअल नॉन कंप्लायंस नजर आता है, ठीक है, चाइल्ड लेबर, चाइल्ड लेबर, पहले दो, पहले दो केसेस के बारे में वापस चाइल्ड लेबर के बारे में बोला और पूछा है कि एज अ ऑडिटर आपको कुछ करना है कि नहीं करना है। नीचे बोला है जीएसटी, बहुत सारे जीएसटी के नोटिसेस आ रहे हैं कि फेक इनवॉइसेस आपने इशू किए, एज अ ऑडिटर हमको क्या करना है, एज अ ऑडिटर हमको क्या करना है, ठीक है। मैं आपको बोलूँगा कि आप एक बड़ा, एक ब्रॉडर अप्रोच रखिए, आप पूरा जस्टिफाई करिए, एक ब्रॉडर अप्रोच रखिए। तो ब्रॉडर अप्रोच क्या है, ब्रॉडर अप्रोच क्या है, ब्रॉडर अप्रोच है कि पहले आप एस ए टू फिफ्टी का रेफरेंस दीजिए, उसका पूरा नाम लिखिए एक लाइन में कि ये हमको बताता है मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारी है लॉ कंप्लायंसेस के लिए और ऑडिटर को लॉ कंप्लायंस को कैसे चेक करना पड़ता है, उसके बारे में रेफरेंस दीजिए। सबसे आप पहले बताइए कि एस ए टू फिफ्टी जो लॉज को दो इसमें बांटता है, laws having direct effect, laws having and other laws. जो डायरेक्ट इफेक्ट वाले लॉज है जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट है उस इंडस्ट्री के ऊपर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट के ऊपर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की इनकम एक्सपेंस के ऊपर, प्रॉफिट लॉस के ऊपर डायरेक्ट इफेक्ट, उसका हमको कंप्लायंस चेक करना होता है। जितनी चाहे उतनी audit प्रोसेस आप लगाइए और पता लगाइए कंप्लायंस है कि नहीं है, वो बहुत इंपॉर्टेंट लॉज होते हैं। अदर लॉ जिसका मटेरियल इफेक्ट हो सकता है, एडवर्स इंपैक्ट हो सकता है, कभी कभार हो सकता है, ठीक है, उसका हमको नॉन कंप्लायंस चेक करना पड़ता है। बस दो चीजें करती देखनी पड़ती है, इंक्वायरी और करस्पॉन्डेंस। इंक्वायरी हमको देखना, इंक्वायरी हमको देखना पड़ता है और हमको देखना पड़ता है कि क्या करस्पॉन्डेंस हो रहा है, ठीक है, क्या बात, क्या करस्पॉन्डेंस हो रहा है, क्या बातचीत हो रही है, अ, कंपनी और लीगल अथॉरिटीज के बीच में, अ, कंपनी और रेगुलेटरी अथॉरिटीज के बीच में क्या हो रहा है, वो देखना पड़ता है। आप जरूर ये कॉन्सेप्ट बताइए, ये कंटेंट है, ये आप जरूर बताइए। फिर आप ये भी बताइए सस्पेक्टेड, ठीक है भाई, ये हमारे स्कोप में तो आता ही है, ये अदर लॉज है, ये अदर लॉज है हमारे स्कोप में आता है। इनफैक्ट ये जीएसटी वाला जो है ये तो डायरेक्ट इफेक्ट है, जीएसटी वाला जो है तो डायरेक्ट इफेक्ट वाला लॉ है, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट सबसे पहले, सबसे पहले जीएसटी तो डायरेक्ट इफेक्ट वाला लॉ है, हमारे स्कोप में आता है। चाइल्ड लेबर अदर लॉज वाला है, वो भी हमारे स्कोप में आता है। स्कोप मतलब हमारे कवरेज में आता है, चेक करना हमारे, ठीक है, it is within our jurisdiction, हमको चेक करना ही पड़ेगा, हमारे स्कोप में आता है। फिर तो आप पहले डायरेक्ट वर्सेस अदर लॉज के बारे में बात करके आप बताइए कि आपके स्कोप में आता है, ठीक है। अब आप ये भी बताइए कि जब सस्पेक्टेड, जब सस्पेक्ट करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं नॉन कंप्लायंस, तो क्या करना चाहिए। अंडरस्टैंड द सर्कमस्टांस, सर्कमस्टांस को समझिए। ये रेगुलर एक्टिव, ये रेगुलर एक्टिविटी है, वन टाइम एक्टिविटी है, ठीक है, रेगुलर एक्टिविटी है, वन टाइम एक्टिविटी, आप समझिए। बड़े लेवल पे काम हो रहा है, छोटे लेवल पे काम हो रहा है, ये बात को आप समझिए। इंटेंशनल, अनइंटेंशनल आप समझिए, कंसीलमेंट है नहीं है आप समझिए, सर्कमस्टांसेस को समझिए। एग्जैक्टली इन्होंने क्या किया है, एग्जैक्टली इन्होंने चाहे जो बच्चे हैं उनसे काम करवाया है या फिर इन्होंने फेक इनवॉइसेस इशू किए हैं, किसको किए, क्या किए, ठीक है। आप पूरे सर्कमस्टांसेस को समझिए, वन टाइम है, रेगुलर है, इंटेंशनल है, अनइंटेंशनल है, सब लोग इन्वॉल्व है, कम लोग इन्वॉल्व है, पर्सनल नेचर का है, कंपनी के नेचर का है, वो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपको law rules regulations, law rules regulation का पूरा नॉलेज होना चाहिए। देखो बहुत सिंपल सी बात है, पहले अंडरस्टैंड करना है सिचुएशन क्या है और फिर समझना है कि लॉ रूल्स रेगुलेशन क्या बोलते हैं। फिर आराम से बैठ के सोचना है कि भाई कितनी पेनाल्टी लगेगी, कितना एक्सपेंस लॉस होगा, कितनी लाइबिलिटी आने वाली है, गोइंग कंसर्न पे इंपैक्ट आने वाला है क्या, लाइसेंस कैंसिल हो सकता है क्या, उसके बारे में सोचना है। पहले अंडरस्टैंड करना है चीजों को, सिचुएशन को, लॉ को अच्छे से बैठकर समझना है। समझने के बाद में इंपैक्ट क्या होगा वो देखना है, फिर जाना है मैनेजमेंट के पास। अगर मैं आपको बोलूं, चलिए मेरे साथ में थोड़ा सा इमेजिनेशन करिए, ठीक है। आप कंपनी में audit करने गए थे और आप लंच के लिए जा रहे थे, आपने बच्चों की आवाज सुनी, आपने बच्चों की आवाज सुनी, ठीक है, आपने देखा अरे यार यहाँ पे तो अराउंड बहुत सारे बच्चे काम कर रहे हैं, आपका दिमाग खराब हो गया, बोले चाइल्ड लेबर एक्ट का नॉन, चाइल्ड लेबर एक्ट का कॉन्ट्रावेंशन है, चाइल्ड लेबर एक्ट का नॉन कंप्लायंस है, ठीक है। आपने सबसे पहले अंडरस्टैंड द सर्कमस्टांसेस, वो लोग क्या का अंडरस्टैंड द सर्कमस्टांसेस, ये पहली बार हो रहा है, बार बार हो रहा है, कितने बच्चे काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, नेचर ऑफ द एक्ट आपने समझा, अपने कैबिन में आके आपने बैठकर समझा, child labour act, latest law, rules, regulations, clarification, वो आपने समझा। पहले आपने, ठीक है, पहले आपने जाकर, ठीक है, वो प्रीमाइसिस में जाकर अंडरस्टैंडिंग ली, अपने कैबिन में आकर लॉ की अंडरस्टैंडिंग ली, फिर अंडरस्टैंडिंग होने के बाद में आपने आपके टीम को बुलाया और डिस्कस किया क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है, डिस्कस किया क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है, इंपैक्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसके बाद में फिर आपने मैनेजमेंट के लोगों को बुलाया, मैनेजमेंट के लोगों को बुलाया कि देखो मेरे हिसाब से ये एनालिसिस है, मेरे हिसाब से इतना, मेरे हिसाब से ये सर्कमस्टांसेस है, ये लॉ बोलता है, ये इंपैक्ट है, लेकिन अभी भी मुझे कंफ्यूजन है कुछ लॉ के सेक्शंस के अंदर, इसके अंदर, आप प्लीज मुझे बताइए। मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यू से डिस्कस करिए, ठीक है, कि भाई नॉन कंप्लायंस है कि नहीं है, कितना बड़ा नॉन कंप्लायंस है और क्या इंपैक्ट हो सकता है। अपना एनालिसिस उनके साथ में डिस्कस करिए, उनकी बात भी सुनिए। वो हो सकता है बोले एग्री करे, हो सकता है डिसएग्री करे। आपको जरूरत पड़े, अगर आपको क्लैरिटी नहीं मिल रही तो लॉयर को अपॉइंट करिए, लीगल एडवाइस भी लीजिए आप, ये सब करने के बाद आपको लगता है नहीं यार मुझे सबूतों की कमी लग रही है, मुझे क्लैरिटी नहीं मिल रही, मुझे समझ में नहीं आ रहा है एग्जैक्टली कितना बड़ा इंपैक्ट होगा, कितनी बड़ी पेनाल्टी आएगी, क्या होगा, तो आपको lack of sufficient appropriate evidence है तो आपको क्वालिफाइड डिस्क्लेमर देना पड़ सकता है। आपको लगता है भैया पक्का नॉन कंप्लायंस है, इतने करोड़ों की पेनाल्टी है, ये लोग अकाउंटिंग नहीं कर रहे बराबर, क्वालिफाई एडवर्स आपको करना पड़ेगा। आपको ये भी सोचना पड़ेगा इंप्लीकेशन अदर एस्पेक्ट, भाई साहब इतनी बड़ी बात, अगर आपको लगता है इंटेंशनल है, इतनी बड़ी बात इन लोगों ने हमसे छुपाई, ठीक है, मुझे फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क को बढ़ाना चाहिए, audit प्रोसेस को बढ़ाना चाहिए, अभी तक कि इन्होंने जो भी मुझे बातें बोली रिटर्न रिप्रेजेंटेशन, उस पर भी मुझे डाउट आ रहा है। ये दोनों चीजों पे आप फोकस करिए, दोनों चीजें मतलब तो आप let's freeze guys, let's freeze. अगर आपको कहीं पर भी, अगर आपको कहीं पर भी क्वेश्चन के अंदर सस्पेक्टेड या एक्चुअल नॉन कंप्लायंस के बारे में बात हो, direct effect versus other law की आप बात कर लीजिए। उसके बाद में अगर नॉन कंप्लायंस हुआ तो क्या करना, अगर नॉन कंप्लायंस हुआ तो क्या करना, ठीक है, क्या करना, उसके बारे में आप बात कर लीजिए, जो कि बहुत आसान है। मैंने एक सिचुएशन आपको दी थी, पहले जाके सर्कमस्टांसेस नेचर समझा, अपने कैबिन में आके, अपने कैबिन में आके लॉ रूल्स रेगुलेशन समझा, टीम को बुलाकर इंपैक्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझा, फिर सब लेकर हम मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यू के साथ डिस्कस कर लिया हम लोगों ने। जरूरत पड़े तो लीगल एडवाइस भी ले लो। ये सब करने के बाद शांति नहीं मिल रही है, क्वालिफाइड डिस्क्लेमर, गलती मिल रही है, क्वालिफाइड एडवर्स, और ये सोचना पड़ेगा ये जानबूझकर हमसे छुपाया गया, ठीक है, रिस्क फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल को रिस्क बढ़ा दो, audit प्रोसेस को बढ़ा दो, रिटर्न रिटर्न पे भरोसा मत करो। ये दोनों चीजें फिर आपको केस डिस्कस करनी पड़ेगी, आपको केस डिस्कस करनी पड़ेगी और आपको कंक्लूड करना पड़ेगा, आपको कंक्लूड करना पड़ेगा। और कंक्लूजन में आप लिखोगे कि भैया स्कोप में तो आएगा, पक्का है हमारे स्कोप के अंदर आने वाला है, ये पक्का है हमारे स्कोप के अंदर आने वाला है, पॉइंट नंबर वन। और फिर हमको रिपोर्ट करना पड़ेगा, अगर ये लोग प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं करेंगे तो हमको रिपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, एज डिस्कस्ड अबव, उसके हिसाब से हमको रिपोर्ट करना पड़ेगा। वेरी इंपॉर्टेंट, मई 22 आरटीपी में भी है और स्टडी मटेरियल, स्टडी मटेरियल 23 में भी है। आइए दोस्तों, बहुत ही प्यारे प्यारे, बहुत प्यारे प्यारे, बहुत लवली क्वेश्चंस है, बहुत लवली क्वेश्चंस है, जबरदस्त क्वेश्चंस है, ठीक है। नाउ ये मई 22 आरटीपी का क्वेश्चन है। आइए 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 नेक्स्ट देखिए, एक लंबी सांस लेने का, एक लंबी सांस, हर क्वेश्चन का मजा लेते जाना। मैंने आपको बोला हर क्वेश्चन की आत्मा समझना, हर क्वेश्चन की आत्मा समझना। अभी इतने प्यारे क्वेश्चन हुए, ठीक है, कि भाई इंडिकेटर्स ऑफ नॉन कंप्लायंस क्या होते हैं, उसका प्यारा सा शॉर्टकट हम लोगों ने देखा, इंडिकेटर्स के बारे में समझा हम लोगों ने, ठीक है। फिर हमारे स्कोप में क्या आता है, सस्पेक्टेड, नॉन सस्पेक्टेड और एक्चुअल नॉन कंप्लायंस में तो क्या करना, उसके बारे में एक फील लिया हम लोगों ने। मोटा मोटी समझिए क्वेश्चन किस चीज पे फोकस कर रहा है, किस चीज पे फोकस कर रहा है और आंसर किस चीज पे फोकस कर रहा है। अभी आपके दिमाग में वो क्लैरिटी लेकर आइए। पहले मोटा मोटी बिल्डिंग ब्लॉक बनेंगे कि क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है और आंसर क्या आता है, उसके बाद में डिटेल निखर कर आएगा। पहले मोटा मोटी चीजें क्लियर होनी चाहिए, उसके बाद चीजें और उसके बाद आपके दिमाग में और क्लैरिटी जनरेट होगी। और ये वीडियो आपको बार-बार देखना है, इसलिए तो थोड़ा कम समय का बना रहा है, इसलिए थोड़ा फास्ट बना रहा है। आप एक बार दो बार देखोगे ना, इतना मजा आएगा, you will become super comfortable. आप सुपर कंफर्टेबल। ये वीडियो एक बार देखने वाली बात नहीं है, ये वीडियो, ठीक है, ये वीडियो एक बार देखने वाली बात नहीं है दोस्तों, इसको बार-बार आप लोगों को देखना है। आइए नाउ लिसन, अब ये मई 22 आरटीपी का है, मई 22 आरटीपी का है कि कंपनी के against show cause notice issue हो चुका है, शो कॉज नोटिस इशू हो चुका है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का। अरे भाई कंपनी ने अलग ही आतंक मचा के रखा हुआ है, बहुत पोल्यूशन कर रहे हैं, बहुत पोल्यूशन कर रहे हैं, और फॉरेस्ट एरिया के अंदर पूरा का पूरा जो पोल्यूशन है, बिना पूरा का पूरा जो वेस्टेज है, पोल्यूशन है, बिना किसी ट्रीटमेंट के उसको डंप करते जा रहे हैं जमीनों के अंदर, हर जगह गंद मचा, गंद मचा रहे, हर जगह पे पोल्यूशन कर रहे हैं, हर जगह पे जहर फैला रहे ये लोग, ठीक है। और सबसे खास चीज, सबसे खास चीज, ठीक है, ये जो ट्रिब्यूनल है ये बोलती है 500 करोड़ की पेनाल्टी लगा देंगे, 500 करोड़ की पेनाल्टी। और इन लोगों का तो टर्नओवर ही 100 करोड़ और प्रॉफिट 35 करोड़ है। इन्होंने एज अ फुटनोट दिया हुआ है, इन्होंने एज अ फुटनोट दिया हुआ है, ठीक है, एज अ फुटनोट दिया हुआ है। एज अ ऑडिटर आपने क्या करना चाहिए, as a auditor, as a auditor आपने क्या करना चाहिए, ठीक है। आइए आइए दोस्तों, now listen, what are we suppose to do as a auditor. <clears throat> मतलब बाकायदा, बाकायदा लिटिगेशन चल रहा है, बाकायदा लिटिगेशन चल रहा है। अब इन्होंने जवाब कैसा दिया दोस्तों, आ जाइए मैं आपको बता रहा हूं कि इन्होंने, इन्होंने जवाब कैसे दिया, ठीक है। मैं बताता हूं, जवाब देते वक्त, जवाब देते, जवाब देते वक्त, ठीक है, आ, कम नहीं पढ़ना चाहिए। हो सकता है कि आप 2 पॉइंट एक्स्ट्रा लिख दो, लेकिन कम नहीं पढ़ना चाहिए, ठीक है। अब रेफरेंस ऐसे 250 definitely it's a non compliance of law, definitely यहाँ पे नॉन कंप्लायंस ऑफ लॉ सामने के सामने non compliance of law involve है, उनके ऊपर लिटिगेशन चल रहा है और हेवी पेनाल्टी उनके ऊपर आने वाली है, ये सिचुएशन है, ठीक है। ऐसे 250, 570 भी आ गया। ये बहुत ही इंटेलिजेंट, मतलब वापस मैंने आपको कल भी बताया था, ये क्यू एंड ए करना, नॉलेज को अपडेट करना है, नॉलेज को अपग्रेड करना है। एकदम से सबको क्लिक हो जाए बिल्कुल जरूरी नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल जरूरी नहीं है कि सबके दिमाग में क्लिक हो जाए, ठीक है। आइए ऐसे 250 का रेफरेंस, ऐसे 250 का रेफरेंस आप देंगे, 570 भी आएगा, सेक्शन 143 ऑफ कंपनीज एक्ट भी आएगा। कैसे आएगा मैं देखता हूँ, बताता हूँ आपको, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। आइए सबसे पहले ऐसे 250, ऐसे 250 कि भाई जो लॉ का डायरेक्ट इफेक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे उनका कंप्लायंस चेक करते हैं, जिनका अदर लॉस का इफेक्ट आ सकता है उसका नॉन कंप्लायंस चेक करते हैं। उसमें दो चीजें करते हैं, इंक्वायरी और करस्पॉन्डेंस, इंक्वायरी और करस्पॉन्डेंस, ठीक है। अब कोई बच्चा यहाँ पे बोल सकता है सर यहाँ पे मुझे नॉन कंप्लायंस दिख रहा है तो मैं नॉन कंप्लायंस के बारे में भी लिख दूं क्या? अगर आपको ऐसा लगता है लिखूं या नहीं लिखूं, लिख दो।
लिख दो। अगर आप बोलोगे लिख दीजिए, तो सबसे पहले तो भाई साहब ये माना कि एनवायरमेंटल लॉ है, माना कि एनवायरमेंटल लॉ है, ये एनवायरमेंटल लॉ अदर लॉज में आएगा, ये हमारे स्कोप में आता है। ये एनवायरमेंटल, ये माना कि ये एनवायरमेंटल लॉ है, ठीक है, ये एनवायरमेंटल लॉ है, ये अदर लॉ है, ये हमारे स्कोप में आता है, इसकी क्लैरिटी होनी चाहिए, हम इसको कवर करेंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पर नॉन कंप्लायंस या सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस मिला तो क्या करना चाहिए, ठीक है, वो भी आप लिख सकते हो उसके। लेकिन यहाँ पे स्ट्रेट अवे लिटिगेशन ही चल रहा है, स्ट्रेट अवे लिटिगेशन चल रहा है, मतलब नॉन कंप्लायंस है ही, ऐसा आप मानकर चलो कि नॉन कंप्लायंस है ही। क्या ये हमारे स्कोप में आता है? बिल्कुल आता है। तो इन्होंने पहले समझाया कि ये जो एनवायरमेंटल लॉज है और उसके नॉन कंप्लायंसेस है, क्या हमारे स्कोप में आते हैं? बिल्कुल आते हैं, ठीक है। तो एक आध बार कोई बच्चा नॉन कंप्लायंस भी इसमें समझाने की कोशिश करे, सस्पेक्टेड या एक्चुअल नॉन कंप्लायंस, तो वो भी चल जाएगा, कम नहीं पड़ना चाहिए। यहाँ पे सबसे मजे की बात है, सबसे मजे की बात है, यस ये हमारे स्कोप में आता है। एस ए फाइव सेवेंटी का लगाना, एस ए फाइव सेवेंटी का लगाना, गोइंग कंसर्न का लगाना, ध्यान दीजिए। एस ए फाइव सेवेंटी में कॉन्सेप्ट है मटेरियल अनसर्टेनिटी का, ठीक है। मटेरियल अनसर्टेनिटी बहुत सिंपल सी चीज होती है। If going concern depends on happening और non happening of future events, अगर गोइंग कंसर्न डिपेंड करता है ऑन हैपनिंग और non happening of future events, तो उसको हम लोग बोल देते हैं मटेरियल अनसर्टेनिटी। अब ये मामूली अनसर्टेनिटी नहीं है, मटेरियल अनसर्टेनिटी है, ठीक है। अब मटेरियल अनसर्टेनिटी है और ऐसे बोलता है कि इसका एडिक्वेट, इसका प्रॉपर डिस्क्लोजर होना चाहिए नोट्स टू अकाउंट्स में। आपको जाकर समझाना पड़ता है प्रिंसिपल इवेंट्स एंड कंडीशंस, आपको बताना पड़ेगा कि भाई क्या प्रिंसिपल इवेंट्स एंड कंडीशंस है। तो एक बहुत बड़ा लॉ है एनवायरमेंटल लॉ, उसका ऐसा ऐसा नॉन कंप्लायंस है, पूरा आपको बात समझानी पड़ेगी। नॉन कंप्लायंस है, अब ट्रिब्यूनल के अंदर लिटिगेशन चल रहा है, ट्रिब्यूनल बोल रहा है 500 करोड़ का ये करना पड़ेगा, पूरी बात समझाए। ये कंपनी के मैनेजमेंट को नोट्स टू अकाउंट्स में प्रिंसिपल इवेंट्स एंड कंडीशन, जो लीगल इवेंट्स एंड कंडीशंस है उनको समझाना पड़ेगा। फिर एक स्टेटमेंट डालना पड़ेगा, एक स्टेटमेंट डालना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा कि ये एक मटेरियल अनसर्टेनिटी है, छोटी मोटी अनसर्टेनिटी नहीं है, मटेरियल अनसर्टेनिटी है। इट कैन, ठीक है, it can invalidate going concern, इतनी बड़ी अनसर्टेनिटी है। एक स्टेटमेंट लिखना पड़ता है उसका, ठीक है। Because of this company may not be able to realise assets, realize assets in regular course of business and pay its liabilities. Pay, company may not be able to realize assets and pay its liabilities in normal course of business. Material uncertainty है, उसका डिस्क्लोजर लगेगा, प्रिंसिपल इवेंट्स लगेंगे, डिक्लेरेशन लगेगा कि ये मटेरियल अनसर्टेनिटी है और इसके वजह से एसेट्स और लायबिलिटीज रियलाइज, एसेट्स रियलाइज नहीं कर पाएंगे, लायबिलिटीज पे नहीं कर पाएंगे नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में।
अगर इसका एडिक्वेट डिस्क्लोजर नहीं है, जो कि नहीं है, इन्होंने अपने सिर्फ नोट में एक स्टेटमेंट लिखा है कि हमारे अगेंस्ट केस चल रहा है, केस चल रहा है नेशनल, अ, ग्रीन ट्रिब्यूनल के अंदर, दैट्स इट। उसका अमाउंट नहीं बताया, इतना बड़ा अमाउंट नहीं बताया, वो अगर हो गया तो गोइंग कंसर्न खत्म हो जाएगा, वो मटेरियल अनसर्टेनिटी, ऐसा कुछ भी इन्होंने नहीं बताया। अगर एडिक्वेट डिस्क्लोजर नहीं है दोस्तों, एडिक्वेट डिस्क्लोजर नहीं है, नहीं है तो ये धोखा है लोगों के साथ में, हमको क्वालिफाई एडवर्स करना पड़ता है। एस ए 705 के हिसाब से हमको क्वालिफाई एडवर्स करना पड़ता है, ये आपको बताना पड़ेगा, क्वालिफाई एडवर्स आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सबसे खास बात थी, इतना प्यारा केस है, इतना प्यारा केस है ये, ठीक है, कि बहुत भयंकर लिटिगेशन है, तो गोइंग कंसर्न ट्रिगर हो जाता है, गोइंग कंसर्न ट्रिगर हो जाता है, तो मटेरियल अनसर्टेनिटी है, उसको आना चाहिए था नोट्स टू अकाउंट्स में, उन्होंने नहीं किया, डिस्क्लोजर नहीं है, हमको क्वालिफाई एडवर्स देना पड़ेगा, क्वालिफाई एडवर्स देना पड़ता है इसकी वजह से। सेक्शन 143, सेक्शन 143 उसके अंदर रूल 11 है, उसमें लिखा है ऑडिटर को अपनी रिपोर्ट में कमेंट करना पड़ता है कि जितने भी पेंडिंग लिटिगेशंस है उसकी प्रॉपर अकाउंटिंग या proper disclosure notes to accounts में किया है क्या, तो उसके लिए भी ये रूल 11 में लिखा हुआ है। तो दोस्तों लेट्स फ्रीज गाइस, लेट्स फ्रीज, ठीक है। अगर आपको सस्पेक्टेड, अगर आपको सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस, सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस है, डाउट है नॉन कंप्लायंस है कि नहीं है, आप सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस के स्टेप्स आप लिखिए, सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस के आप स्टेप्स लिखिए वहां पर, ठीक है। यहां पर सीधा लिटिगेशन चल रहा है, लिटिगेशन चल रहा है, तो जब भी आपको लेट्स फ्रीज, जब भी आपको लिटिगेशन चल रहा है, पक्का लग रहा है कि नॉन कंप्लायंस हुआ हुआ है, आप एस ए 250 का पहले बेस बता दीजिए कि दो लॉज होते हैं, हमारे स्कोप में आता है, पहले पूरी दुनिया को डिक्लेयर कर दीजिए हमारे स्कोप में आता है, फिर भयंकर बड़ा इंपैक्ट है तो 570 ट्रिगर हो जाता है, मटेरियल अनसर्टेनिटी ट्रिगर हो जाती है, और मटेरियल अनसर्टेनिटी जब ट्रिगर हो जाती है, ट्रिगर हो जाती है तो मैनेजमेंट को नोट्स टू अकाउंट्स में कुछ बातें बतानी पड़ती है, वो नहीं बताएंगे तो हमको क्वालिफाई एडवर्स देना पड़ता है, ये ट्रिगर हो जाएगा। सेक्शन 143(11 अल्टीमेट, फिर पूरा केस पूरा लिखना दोस्तों, केस डिस्कशन में पूरी बातें लिखना, आधा पेज गया तो भी चलता है, आधा आधा पेज गया तो भी चलता है, पूरा लिखना, डोंट हेजिटेट टू राइट, लिखने में बिल्कुल कमी मत करो, दो पेज का आंसर होना चाहिए, मेरी बात ध्यान में रखो, दो पेज का आंसर होंगे तो मार्क मिलेगा, ठीक है। केस डिस्कशन पूरा करिए। पहला कंक्लूजन, अदर लॉज हमारे स्कोप में है, एनवायरमेंटल लॉज हमारे स्कोप में है, उसकी बातें समझना देखना बिल्कुल हमारे स्कोप में है। उसके बाद हमको क्वालिफाइड एडवर्स देना पड़ेगा क्योंकि एडिक्वेट डिस्क्लोजर नहीं है। बहुत प्यारा लवली केस था दोस्तों, आइए, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा लवली केस था। नाउ, नाउ गाइस लेट्स सी, लेट्स सी, आगे बढ़ते, आगे बढ़ते, चलिए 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 चलिए।
आगे बढ़ते हैं नाउ। तो ऐसे 250 के बहुत प्यारे केसेस, ऐसे 250 के बहुत प्यारे केसेस चल रहे हैं, बहुत प्यारे केसेस चल रहे हैं और कुछ केसेस के अंदर मल्टीपल चीजों का रेफरेंस है। लेकिन मेरी बात ध्यान रखना, ये जो मल्टीपल रेफरेंस वाली चीजें होती है ना, मल्टीपल रेफरेंस वाली चीजें होती है, ये पहले एमटीपी आरटीपी में आती है, उसके बाद ही एग्जाम में जाती है, तो आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। जो मल्टीपल रेफरेंस वाली चीजें आप यहां पर पढ़ रहे हो वैसे ही आने के चांसेस रहेंगे एग्जाम के अंदर, ठीक है। इससे अलग आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, उसके बारे में हम प्लानिंग नहीं कर सकते ना प्रिपरेशन कर सकते ज्यादा, उसके बारे में चिंता मत करिए। आइए now next lovely case is, यहां पर एक कंपनी है, एक कंपनी जो केमिकल्स में काम करती है, एक कंपनी है जो केमिकल स्पेशलिटी केमिकल्स के अंदर काम करती है, और, आ, आ, मिस्टर सीए को कंसर्न्ड है, कंसर्न्ड है कि ये लोग बराबर लॉ का कंप्लायंस करते हैं कि नहीं करते, ठीक है। आ, ऐसा केस है कि केमिकल कंपनी है, उन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट किया है as a CFO, chartered accountant को अपॉइंट किया है सीएफओ, एज अ ऑडिटर नहीं, एज अ सीएफओ। तो एक कंपनी है, उन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट किया है as a CFO, as a CFO appoint किया है। और अब भाई सीएफओ है तो कंपनी के बहुत सारे फाइनेंशियल एस्पेक्ट उसको संभालने पड़ेंगे, लीगल एस्पेक्ट भी उसको संभालने, ऐसा बोला हुआ है। कंसर्न है कि लॉ रूल्स रेगुलेशन का बराबर कंप्लायंस है कि नहीं है। उसको कुछ ऐसी पॉलिसी, उसको इंप्लीमेंट करना है, कुछ ऐसी पॉलिसीज और प्रोसीजर जिससे लॉ का कंप्लायंस हो जाए, ठीक है। आपको बताना है कि किस तरह के, आपको बताना है कि किस तरह की पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए, किस तरह की पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए ताकि लॉ का कंप्लायंस हो। गाइस बहुत इंटरेस्टिंग सी बात है, बहुत इंटरेस्टिंग सी, बहुत प्यारी सी बात है। ये एग्जाम नवंबर 20 एग्जाम में आया था और अब नवंबर 23 आरटीपी में इसकी एंट्री हुई है। नवंबर 23 आरटीपी में कई सालों बाद इसकी एंट्री यहाँ पे हुई है। नवंबर 23 आरटीपी में इसकी एंट्री हुई है और, अ, नवंबर 23 आरटीपी में आया है और अब ये हो सकता है एग्जाम में आए। आपके नए मॉड्यूल के अंदर भी ये बात है, नए मॉड्यूल के अंदर ये बात है, ठीक है। ऐसे 250 सबसे पहले बताता है कि लॉ का कंप्लायंस मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है और उसके लिए मैनेजमेंट ने क्या करना चाहिए। फिर बताता है कि ऑडिटर ने लॉस को डिवाइड करना चाहिए और डिवाइड करके अपना अप्रोच तय करना चाहिए। पहले वो मैनेजमेंट की जिम्मेदारी को समझाता है, फिर ऑडिटर की जिम्मेदारी को समझाता है कि कैसे लॉ को वो दो हिस्सों में बांटता है, कैसे वो लॉ को दो हिस्सों में बांटता है और दोनों की तरफ उसका अप्रोच अलग-अलग होता है। यहां पे हमको बताना है मैनेजमेंट रिस्पॉन्स। इन्होंने इमेजिन करिए, इन्होंने पूरा एक लीगल डिपार्टमेंट सेटअप करना चाहिए, एक पूरा लीगल डिपार्टमेंट इन्होंने सेटअप करना चाहिए और, अ, लीगल डिपार्टमेंट सेटअप करना चाहिए। वहां पे एडिक्वेट, देखो आपके दिमाग में आना चाहिए एडिक्वेट, वहां पे एडिक्वेट स्टाफ आना चाहिए, एडिक्वेट स्टाफ आना चाहिए, वहां पे एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर आना चाहिए, सॉफ्टवेयर आने चाहिए, करेक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट, कि भाई, अ, मंथली, अ, वीकली बेसिस पे कौन से कौन से लॉ में क्या काम करना पड़ता है, मंथली बेस पे क्या करना पड़ता है, क्वार्टरली बेस पे क्या करना पड़ता है, हाफ ईयरली क्या करना पड़ता है, एनुअल बेस पे क्या करना पड़ता है, उसका पूरा कोड ऑफ कंडक्ट बनना चाहिए। लोगों की ट्रेनिंग होनी चाहिए इसको लेकर, और रिकॉर्ड कीपिंग, डिटेल में रिकॉर्ड कीपिंग होनी चाहिए हर चीज की। कौन से लॉ के अंदर आपने परमिशन ली, कौन से लॉ के अंदर आपने फीस पे की, कौन से लॉ के अंदर आप रिकॉर्ड्स मेंटेन कर रहे हो, कौन से लॉ के अंदर आप इंटीमेशंस भेज रहे हो, पूरा रिकॉर्ड कीपिंग होना चाहिए। मॉनिटरिंग तो आप बताएँगे, यस, मैनेजमेंट की पूरी जिम्मेदारी आती है पॉइंट नंबर वन, मैनेजमेंट की पूरी जिम्मेदारी आती है पॉइंट नंबर वन, ठीक है। फिर आप बताएँगे इंप्लीमेंटेशन के लिए आपको, इंप्लीमेंटेशन के लिए देखो, इंप्लीमेंटेशन के लिए अपने सेल्स, अपने कॉस्ट, अपने प्रॉफिट पे नजर रखती है, वैसी मॉनिटरिंग होनी चाहिए लीगल रिक्वायरमेंट की। तो आपका लीगल एमआईएस बनना चाहिए, आपका लीगल एमआईएस बनना चाहिए कि कौन से कौन से लॉज के अंदर आपने क्या क्या रिक्वायरमेंट फुलफिल की, क्या सब बराबर, कोई आपके अगेंस्ट शो कॉज नोटिस है क्या, कोई आपके अगेंस्ट कंप्लेंट्स है क्या, कोई एडवर्स रिपोर्टिंग है क्या, उसका पूरा एनालिसिस मंथली बेस पे होना चाहिए। अगर आपको ये पूरा, ठीक है, आप लीगल एडवाइजर रख सकते हैं असिस्टेंस के लिए, मॉनिटरिंग के लिए कि कंपनी में लीगल डिपार्टमेंट बराबर काम कर रहा है ना, मॉनिटरिंग के लिए आप लीगल एडवाइजर को रख सकते हो। बड़ी कंपनीज में इसमें से कुछ काम audit कमेटी को दिया जाता है या उससे छोटे इंटरनल ऑडिटर को दिया जाता है या फिर कंप्लायंस ऑफिसर को भी दिया जाता है। लेट्स फ्रीज गाइस, आपको तीन बातें बतानी पड़ेगी। जिम्मेदारी है फॉर श्योर, इंप्लीमेंटेशन के लिए तीन काम करने पड़ेंगे फॉर श्योर, और जैसे मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन एमआईएस बनता है वैसे ही मॉनिटरिंग ऑफ लीगल डिपार्टमेंट होना चाहिए, मॉनिटरिंग ऑफ लीगल डिपार्टमेंट होना चाहिए, उसमें आप एडवाइजर की मदद ले सकते हो। बड़ी कंपनियों में ये जिम्मेदारी audit कमेटी ने तो उनसे छोटे इंटरनल ऑडिटर, उससे छोटे कंप्लायंस ऑफिसर को दी जाती है। गाइज ये टाइटेनियम का जो कॉन्सेप्ट नंबर है उसमें एग्जैक्टली यही बातें दी हुई है, यही सीक्वेंस के अंदर दी हुई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। लेट्स फ्रीज गाइज, हम लोग ऐसे 250 खत्म कर चुके। Let's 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 freeze. मैं फिर आपको सिर्फ फटाफट समअप कर दे रहा हूँ ऐसे 250 के लिए। सबसे पहले, सबसे पहले एक बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन था, indicators of non compliance, indicators of non compliance C puppet, ठीक है, सी पपेट उसका शॉर्टकट था। पपेट शो अगर आप देखोगे तो आपको इंडिकेटर्स ऑफ नॉन कंप्लायंस आपको समझ में आ जाएँगे, बड़ी प्यारी चीज थी। फिर हमने बोला कि अगर आपको सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस है, अगर आपको सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस लग रहा हो, आपको ऐसा लग रहा है सस्पेक्टेड नॉन कंप्लायंस है, नॉन कंप्लायंस आपको अचानक मिला है, ठीक है, suspected non compliance, non compliance आपको अचानक मिला है, तो हमने क्या करना चाहिए, what we are suppose to do, ठीक है। चाइल्ड लेबर अचानक आपको मिला है तो आपने क्या करना चाहिए, वो हम लोगों ने देखा। फिर आपको नॉन कंप्लायंस का लिटिगेशन चल रहा है अजीबोगरीब लॉज के ऊपर, एनवायरमेंटल लॉज, लेबर लॉज, ये लॉज वो लॉज के अंदर, ठीक है, तो बिल्कुल हमारे स्कोप में आता है। बड़ा प्यारा था, गोइंग कंसर्न हिल रहा है, 570 को लाना पड़ेगा, सेक्शन 143 को भी लाना पड़ेगा, सेक्शन 143 आप बहुत जगह लगा सकते हैं। और आखिरी में था ये, आखिरी में थे आपका मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी। ध्यान रखना, बंदा ऑडिटर नहीं है, बंदा सीएफओ है। मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारी होती है, मैनेजमेंट की क्या जिम्मेदारी होती है लॉ कंप्लायंस को लेकर, वो बात आपको करनी है। अगर आप इसलिए मैं आपको बोलता हूं लाइन टू लाइन क्रैमिंग नहीं, मुद्दों को, मुद्दों को आपको पकड़ना पड़ेगा और उसको एक एक लाइन में आपको लिखना पड़ेगा। मुद्दों को पकड़ना पड़ेगा और उसको एक एक लाइन में आपको लिखना पड़ेगा। आइए, ओके, आई होप अब कोई लैग नहीं है। आइए दोस्तों, नाउ आगे बढ़ते हैं, आइए आगे बढ़ते हैं। नाउ ऐसे 260 क्वेश्चंस दोस्तों, ऐसे 260 क्वेश्चंस, ठीक है। स्टडी मटेरियल में, स्टडी मटेरियल में, ठीक है, क्या क्वेश्चन डाला है उन्होंने, क्या क्वेश्चन डाला है, ठीक है, कि एक, अ, लिस्टेड कंपनी है, एक लिस्टेड कंपनी है, S A two sixty is communication with T C W G, S A two sixty communication with T C W G, और, अ, ठीक है, अ, ऐसा बोला हुआ है कि भाई वो ऐसे को पढ़ रहा है, समझ रहा है कि क्या-क्या बातें, क्या-क्या, क्या-क्या बातें उसने कम्युनिकेट करनी चाहिए टीसीडब्ल्यूजी, और उन्होंने तीन बातें लिखी है, ठीक है, कि तीन बातें लिखी है, ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात, प्लान स्कोप की बात, इंडिपेंडेंस की बात। क्या इनोवेटिव तरीके से क्वेश्चन बनाया है। आप बताओ इसमें कौन सी चीज इंक्लूड नहीं है, आप बताओ इसमें कौन सी चीज इंक्लूड नहीं है, और उस मैटर को डिटेल में, उस मैटर को डिटेल में डिस्कस कर डालो, उस मैटर को डिटेल में डिस्कस कर डालो। क्या मजे लेता है इंस्टीट्यूट कभी-कभी, सही बता रहा हूं, क्या मजे लेता है इंस्टीट्यूट, क्या मजे लेता है इंस्टीट्यूट सही में कभी-कभी, ठीक है, वो बता डालो। अब आपको पता होना चाहिए मोटा मोटी ब्रॉडली, मोटा मोटी ब्रॉडली, ठीक है, जैसे ऑडिटर का अपॉइंटमेंट होता है उसको कम्युनिकेशन करना पड़ता है अपॉइंटमेंट के बाद में अपनी जिम्मेदारियों को लेकर। माननीय महोदय, मेरी जिम्मेदारी सिर्फ ओपिनियन देना है, मैं वो देके रहूंगा, वो करने वाला हूं, ठीक है, और बस इतनी ही मेरी जिम्मेदारी है कि मैं ओपिनियन देने वाला हूँ financial statement whether they are as per applicable framework, और अगर फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क होगा तो whether it gives true and fair view. ये मेरी जिम्मेदारी है, ये मेरी जिम्मेदारी है, इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपकी जिम्मेदारी जैसी थी वैसी ही रहेगी। आपकी जिम्मेदारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना था, उसके लिए सिस्टम बनाना था, सब काम करता, आपकी जिम्मेदारी वैसी की वैसी, आपकी जिम्मेदारी कम नहीं होगी। अपॉइंटमेंट के इमीडिएटली बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर कम्युनिकेशन करना पड़ता है। audit शुरू करने के पहले, देखो एक फ्लो में लिखा है, audit शुरू करने से पहले एक ओवरव्यू देना पड़ता है कि भाई ओवरऑल ये हमारा प्लान रहने वाला है, हम लोग मंथली audit करेंगे, क्वार्टरली audit करेंगे, कितने लोग आएंगे, क्या-क्या मोटा-मोटी क्या चीजें करेंगे, उनसे डिस्कस करना पड़ता है ताकि वो तैयारी करके रखे, ठीक है, तैयारी, एक ओवरऑल प्लान, मोटा-मोटी प्लान, डिटेल नहीं। फिर audit जब शुरू करते हैं तो सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स।
सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स हमको बतानी पड़ती है, audit में सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स क्या मिली। और फिर लिस्टेड कंपनी है, अगर लिस्टेड कंपनी है, सिर्फ लिस्टेड कंपनी में इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस तो मोटा मोटी चार बातें, मोटा मोटा इसके अंदर डिटेल्स है, और मोटा मोटी दोष चार्ज विद गवर्नेंस से चार बातें हमको करनी पड़ती है अपॉइंटमेंट के बाद में, ठीक है, जिम्मेदारियों को लेकर, रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर कम्युनिकेशन, audit शुरू करने से पहले ओवरऑल प्लानिंग का कम्युनिकेशन, आपके during the audit significant findings का कम्युनिकेशन, लिस्टेड कंपनी में आखिरी में इंडिपेंडेंस का कम्युनिकेशन, ठीक है। अब बच्चे को एक क्लिक होना चाहिए था कि भाई ओके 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 ओके, ये कम्युनिकेशन करने पड़ते, उसको रिकॉल करना चाहिए था, ये कम्युनि, अच्छा सिग्निफिकेंट फाइंडिंग मिसिंग है इनके लिस्ट के अंदर, इनके लिस्ट के अंदर सिग्निफिकेंट फाइंडिंग मिसिंग है, सिग्निफिकेंट फाइंडिंग मिसिंग है, ठीक है, और सिग्निफिकेंट फाइंडिंग के डिटेल देने हैं। Lovely question, study material 23, study material का क्वेश्चन है, ठीक है, स्टडी मटेरियल क्वेश्चन है। आइए दोस्तों, अब सिग्निफिकेंट फाइंडिंग का मैंने एक शॉर्टकट बनाया, वो मैं आपको बताता हूं। देखिए सिग्निफिकेंट फाइंडिंग, सिग्निफिकेंट फाइंडिंग का, सिग्निफिकेंट फाइंडिंग का मैंने एक शॉर्टकट बना के रखा है। सिग्निफिकेंट फाइंडिंग, डाकू, डाकू आपको पता है, डाकू, डाकू is a significant finding, shortcut है, डाकू is a significant finding, डाकू इज, डाकू को देखना, डाकू को पकड़ना इज अ सिग्निफिकेंट फाइंडिंग, ठीक है। आइए, तो आपको सिग्निफिकेंट फाइंडिंग के अंदर कौन सी कौन सी बातें कम्युनिकेट करनी पड़ती है, सिग्निफिकेंट फाइंडिंग के अंदर आपको कौन सी कौन सी बातें कम्युनिकेट करनी पड़ती है। आइए दोस्तों, बहुत सिंपल सा, बहुत आसान है। डी स्टैंड फॉर डिफिकल्टीज। अगर audit करते हो आपको कोई भी डिफिकल्टी गई, ठीक है, आपको बहुत परेशान किया गया, आ, आपको इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे, इंफॉर्मेशन बहुत लेट दे रहे, आपसे बहुत मेहनत करवा रहे, आपसे बहुत मेहनत करवा रहे हैं, ठीक है। आ, अगर ये audit करने आप गए हो, audit करने आप जा रहे हो और वहां पे, वहां पे आपको इंफॉर्मेशन रेडी नहीं मिल रही, आपको इंफॉर्मेशन रेडी नहीं मिल रही जो रेडी होनी चाहिए थी, इंफॉर्मेशन बहुत लेट दे रहे हैं, इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं, लोगों से बातचीत करने नहीं दे रहे, आपको audit नहीं करने दे रहे, significant difficulty, D stand for difficulty. Audit में आप जो भी सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं, ये सिग्निफिकेंट फाइंडिंग है, ये सिग्निफिकेंट फाइंडिंग है। उसके बाद में A stand for audit matters, significant audit matters, audit के सारे सारे बड़े बड़े मुद्दे। इनिशियली आपको सिग्निफिकेंट रिस्क मिली, वो सिग्निफिकेंट मैटर है। आपको सिस्टम में सिग्निफिकेंट डिफिशियंसी मिली, वो सिग्निफिकेंट मैटर है। फिर आपको मटेरियल मिसस्टेटमेंट मिला, वो सिग्निफिकेंट मैटर है। फिर आपको मॉडिफाई करना ओपिनियन, वो सिग्निफिकेंट मैटर है। Audit matters, significant और सिग्निफिकेंट audit मैटर्स। आखिरी में हमको रिटर्न रिप्रेजेंटेशन चाहिए, वो भी आपको कम्युनिकेट, ठीक है, वो भी एक सिग्निफिकेंट चीज है भाई, ये ये चीजों के लिए मुझे रिटर्न रिप्रेजेंटेशन चाहिए, वो भी आता है इसमें। Audit matters and written representation. A stand for audit report. Audit report पे असर करने वाली सारी चीजें, अगर audit रिपोर्ट पे, audit रिपोर्ट पे आप मॉडिफाई करने वाले हो, ईएमपी डालने वाले हो, ओएमपी डालने वाले हो, की audit मैटर डालने वाले हो, इंपैक्ट डालने वाली सभी बातें, ठीक है, सिग्निफिकेंट फाइंडिंग में आएगा। क्वालिटेटिव एस्पेक्ट, अकाउंट्स डिपार्टमेंट की क्वालिटी कैसी है, अकाउंट्स डिपार्टमेंट की क्वालिटी कैसी है, उनके हेड, उनकी टीम, उसके सॉफ्टवेयर कितना सोच समझ के अकाउंटिंग पॉलिसी, एस्टिमेट, डिस्क्लोजर निकालते हैं, उसको बोलते हैं quality, quality of the accounting department, quality of accounting practices, quality of financial statements, उसके बारे में कम्युनिकेशन करना पड़ता है। और एनी अदर मैटर, डाकू, difficulties, significant difficulties, significant difficulties, A for audit matters, significant audit matters, और जहां जहां पे आपको डब्ल्यू आर लगे, ए फॉर audit रिपोर्ट पे इंपैक्ट करने वाली चीज है, Q for qualitative aspects of the accounting department, accounting prices, financial statements and other matters. ये जो डाकू पॉइंट्स है, ये जो डाकू पॉइंट्स है, ये हमारे सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स है, ये हमारे सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स है दोस्तों, ये हमारे सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स है, ये सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स है, आप बताना भाई साहब क्या गेम लिया है। इसलिए क्यू एंड ए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है दोस्तों, इट बहुत ज्यादा जरूरी है। Q and A practice is very very important, ठीक है। Q and A practice, Q and A practice is very very important दोस्तों। नॉलेज भी है लेकिन उसको इंप्लीमेंट, और क्यू एंड ए प्रैक्टिस से आपके नॉलेज भी बहुत, आपके कॉन्सेप्ट भी सुपर स्ट्रांग हो जाते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका बड़ा प्यारा सा, ठीक है। यहां पर एक लिस्टेड कंपनी है, एक लिस्टेड कंपनी है, एक लिस्टेड कंपनी है और ऑडिटर बहुत ही नेक है, बहुत ही नेक इंसान है। बोले मैं, मैं जो हूं, हम लोग, ठीक है, हम लोग बहुत ही प्यारे लोग हैं, ठीक है, दूध से धुले हुए लोग हैं। मैं और मेरी टीम बहुत ही एथिकल और इंडिपेंडेंट है, हम दिल से एथिकल और इंडिपेंडेंट है। जब हम दिल से एथिकल इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंस का कोई इशू ही नहीं है, तो मैं इंडिपेंडेंस को लेकर कम्युनिकेशन क्यों करूं? कोई थ्रेट्स टू इंडिपेंडेंस ही नहीं है, कोई थ्रेट्स, एक लिस्टेड कंपनी है, कोई थ्रेट्स टू इंडिपेंडेंस नहीं, मेरी टीम एथिकल इंडिपेंडेंट है, कोई थ्रेट्स टू इंडिपेंडेंस नहीं है, इंडिपेंडेंस का कोई इशू ही नहीं है। क्या हमने इंडिपेंडेंस का कम्युनिकेशन करना चाहिए क्या? क्या हमने इंडिपेंडेंस का कम्युनिकेशन करना चाहिए क्या? तो दोस्तों सुन लीजिए, लिस्टेड कंपनी में, ठीक है, आपको मैं बता दूं, इसके पहले EQCR हमने पढ़ा था। लिस्टेड कंपनी में एडिशनल रिक्वायरमेंट लग रही थी कि EQCR में क्या करना पड़ेगा, वैसे ही लिस्टेड कंपनी में एडिशनल, वैसे ही लिस्टेड कंपनी में, वैसे ही लिस्टेड कंपनी में आपको एडिशनल कम्युनिकेशन करना पड़ता है। किसको लेकर? इंडिपेंडेंस को लेकर। लिस्टेड कंपनी बहुत बड़ी होती है, लिस्टेड कम, लिस्टेड कंपनी बहुत बड़ी होती है दोस्तों, बहुत सारे, बहुत सारे शेयर होल्डर्स है, बहुत सारे एम्प्लॉइज है, बहुत सारे सप्लायर्स है, बहुत सारे कस्टमर्स है, बहुत बड़ी होती है। कौन कहां पे कितना जुड़ा हुआ है किसको मालूम। तो इंडिपेंडेंस को लेकर कम्युनिकेशन मैंडेटरी है। तो ऑडिटर बोल रहा है कि मैं क्यों करूं कम्युनिकेशन, गलत, तेरे को मूर्ख, तेरे को ऐसे 260 का नॉलेज नहीं है कि लिस्टेड कंपनी में इंडिपेंडेंस को लेकर कम्युनिकेशन मैंडेटरीली करना पड़ता है, इंडिपेंडेंस का इशू हो या ना हो, ठीक है, करना ही पड़ेगा तेरे को। आइए यहां पे कॉन्सेप्ट नंबर है 260 और 200। देखिए दोस्तों, अगर आपके पास में, अभी सिर्फ फील लेते जाइए क्वेश्चन और आंसर का, ठीक है, आपके पास में अगर audit टाइटेनियम बुक है तो वो आप, मैं आपको बताते जा रहा हूं क्योंकि वहां पे शॉर्टकट्स मैंने बना के रखे हुए हैं, और आपके नहीं तो आपकी कोई कॉन्सेप्ट बुक होगी तो वो आप यूज करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। 260.200 हमने क्या है कॉन्सेप्ट नंबर देखे रखे तो रेफरेंस में बहुत आसानी होती है। आइए, in case of listed companies, in case of listed companies, अगर लिस्टेड एंटिटीज है, मैंडेटरी होता है इंडिपेंडेंस का कम्युनिकेशन, ठीक है। तीन बातें, आइए, तीन बातें, तीन बातें, तीन बातें, तीन बातें, तीन बातें, तीन बातें, उसमें तीन बातें। सबसे पहले, सबसे पहले ऑडिटर को, लिस्टेड कंपनी में ऑडिटर को अफर्म करना पड़ेगा, एक स्टेटमेंट साफ साफ लिखना पड़ेगा कि मैं ये कंफर्म करना चाहती हूँ, अफर्म करना चाहती हूँ, बोलना चाहते हैं हम लोग कि मैं और मेरी टीम, मैं और मेरी टीम एथिकल रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करते हैं, पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को फुलफिल करते हैं और हम लोग इंडिपेंडेंट हैं, हम लोग इंडिपेंडेंट है, इसको अफर्म करना चाहते हैं। इसके बाद में मेरे जितने भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट रिलेशन हैं जिसका इंडिपेंडेंस पे इंपैक्ट आता है, वो भी हम आपको बताना चाहते हैं, ठीक है। कोई पर, कोई पर, कोई पर्सनल रिलेशन है, कोई फाइनेंशियल रिलेशन है, कोई बिजनेस रिलेशन है, कोई लीगल रिलेशन है, ठीक है, वो सब आपको बताना चाहते हैं। इनफैक्ट रिलेशन की जब हम बात करें, हम कितना पैसा डायरेक्टली इनडायरेक्टली कमाते हैं, audit से हम कितना पैसा कमाते हैं और नॉन audit से हम कितना पैसा कमाते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, खुद के फर्म, हमारे एसोसिएट फर्म, हमारे नेटवर्क के थ्रू, वो भी हम आपको जरूर जरूर बताएंगे। और हमने क्या सेफगार्ड्स लगाए, हमने ऐसे क्या स्टेप्स लिए कि इंडिपेंडेंस प्रोटेक्टेड रहे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, हमने सबसे शेयर्स बिकवा दिए, आपके जो रिलेटिव्स थे, कनेक्टेड लोग थे, उनको हमने रिप्लेस कर दिया, ठीक है। हमने कहीं कहीं पे जो लोग जुड़े हुए थे उनको सेंसिटिव एरियाज नहीं दिए हैं, सुपरविजन डबल कर दिया, सेफगार्ड की जानकारी, तीन चीजों की जानकारी। तो ध्यान रखिए, लिस्टेड कंपनी में इंडिपेंडेंस का कम्युनिकेशन मैंडेटरी है, इंडिपेंडेंस इशू है या ना हो, सबसे पहले अफर्म करना पड़ता है, कंफर्म करना पड़ता है कि यस मैं, मेरी टीम एथिकल इंडिपेंडेंट है, हमको हमारे रिलेशंस और हमारे फीस की जानकारी, जहां जहां पे कनेक्शंस है, जहां जहां पर हम जुड़े हुए हैं उसकी जानकारी, रिलेशंस की जानकारी, फीस की जानकारी देनी पड़ती है। और तीसरा, हमने क्या सेफगार्ड्स लगाए उसकी जानकारी। अब ये पॉइंट्स याद रहना चाहिए दोस्तों, ये पॉइंट्स आपको बार बार करने हैं। बच्चे क्या करते हैं, पूरा सेंटेंस रटने को जाते हैं ना, पूरा सेंटेंस रटने को जाते हैं ना, ना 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 ना, पूरा सेंटेंस रटना नहीं है, ये पॉइंट्स को याद रखना है। अगर ये हेडिंग्स आपके दिमाग में फिट हो गए ना दोस्तों, तो आप बड़े बढ़िया प्यार से आप उसके आंसर लिख सकते हो। आइए नाउ, तो बड़ा प्यारा सा हमारा ऐसे 250 था, बड़ा प्यारा सा हमारा 260 है कम्युनिकेशन को लेकर। अब मई 22 आरटीपी में आया है, मई 22 आरटीपी में आया है, ठीक है। अब भी हम लोगों ने पढ़ा, अभी हम लोगों ने पढ़ा कि अभी हम लोगों ने पढ़ा, हम लोगों ने क्या पढ़ा अभी कि भाई सिग्निफिकेंट फाइंडिंग्स, सिग्निफिकेंट फाइंडिंग के अंदर पहला ही आइटम था डिफिकल्टी, सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी। तो यहां पे दिया हुआ है कि भाई एक बंदे को बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, एक बंदे को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, audit के अंदर बहुत दिक्कत हो रही है, इंफॉर्मेशन जो चाहिए थी वो मिल नहीं रही है, ठीक है। अब उसने बोला कि मैं परेशान हो गया हूं, अब मैं दोष चार्ज विद गवर्नेंस को एस ए टू सिक्सटी के अंदर दोष चार्ज विद गवर, मैं एस ए टू सिक्सटी के अंदर दोष चार्ज विद गवर्नेंस को, दोष चार्ज विद गवर्नेंस को बताऊंगा मैं, ठीक है, दोष चार्ज विद गवर्नेंस को बताऊंगा मैं कि भाई मेरे को तो सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी मेरे को फेस करनी पड़ रही है। सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी में क्या आता है बताइए, सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी में क्या आता है बताइए। देखिए कॉन्सेप्ट नंबर 260.140 है, वहां पे मैंने शॉर्टकट बना के रखा हुआ है, शॉर्टकट है डम। सिग्निफिकेंट डिफिकल्टीज में आपको डम्ब बातें कम्युनिकेट करनी पड़ेगी, डम बातें आपको कम्युनिकेट करनी पड़ेगी। आइए, आपको डम बातें कम्युनिकेट करनी पड़ेगी, डम बातें। आइए दोस्तों, ठीक है। D stand for delays, unwillingness and delays. जहां जहां पर मैनेज, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन देने, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन दे ही नहीं रहा है, बोल रहा है इंफॉर्मेशन दे ही नहीं रहा है, हमारे रिक्वेस्ट करने पर भी इंफॉर्मेशन दे नहीं रहा है, अनविलिंगनेस है, इंफॉर्मेशन नहीं देना चाहता, ठीक है। और जहां जहां पर भी बहुत लेट इंफॉर्मेशन दे रहा है, बहुत लेट इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी है। इंफॉर्मेशन देना, D stand for delays, information देना ही नहीं चाहता या फिर डिले है, ये सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी है, ये आपको बताना पड़ेगा। जहां पे अनएक्सपेक्टेड एफर्ट, बहुत मेहनत करनी पड़ रही है, एक वाउचर के लिए दो-दो किलोमीटर जाना पड़ रहा है, बहुत सारी मिन्नतें करनी पड़ रही है, बहुत ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ रहा है, वो सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी है, ठीक है। U stand for unavailability of the information. भाई साहब ये इंफॉर्मेशन तो रेडी होनी चाहिए थी, ट्रायल बैलेंस तो रेडी होना चाहिए था, डेप्रिसिएशन की वर्किंग रेडी होनी चाहिए थी, इंटरेस्ट की वर्किंग रेडी होनी चाहिए थी, ठीक है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम के डिटेल्स रेडी होने चाहिए थे, उन्होंने रेडी ही नहीं किए हैं। क्या परेशान, बहुत परेशानी हो रही है।
फिर M stand for management's unwillingness to assess going concern, going concern पे खतरा बना हुआ है, ठीक है। Events and condition creating doubt और गोइंग कंसर्न, हम उनसे सवाल पे सवाल पूछे जा रहे हैं, बिल्कुल कोऑपरेट नहीं कर रहे, कोई जानकारी नहीं दे रहे हैं, ये भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी। बहुत ही कम टाइम दे रहे हैं, बोल रहे बस एक हफ्ता मिलेगा audit करके चले जाओ, एक हफ्ता मिलेगा दैट्स इट, एक ब्रांच में एक दिन मिलेगा दैट्स इट, बहुत ब्रीफ टाइम दे रहे हैं, डम्ब डम वाले पॉइंट्स है तो ये सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी है, डम वाले पॉइंट्स है तो ये सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी है, ठीक है। सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी के बारे में पूछा है दोस्तों, मई 22 आरटीपी में सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी के बारे में पूछा है। आइए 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 आइए, ओ माय गॉड, अब ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है। पहली बार आया था ओल्ड कोर्स के नवंबर 18 आरटीपी में, नवंबर 18 आरटीपी में आया था, और उसके बाद में अब स्टडी मटेरियल 23 में इसकी एंट्री हुई है। स्टडी मटेरियल में जैसी इसकी एंट्री हो गई दोस्तों, इसका भाव बढ़ गया, इसका वैल्यू बहुत बढ़ गया, इसका भाव बहुत बढ़ गया, इसका वैल्यू बहुत बढ़ गया, ठीक है। किस चीज को लेकर है, किस चीज को लेकर है? की audit मैटर, हम सब लोग जानते हैं ऐसे 701, 701 के अंदर की audit मैटर आता है। ऐसे matters which in auditors judgement were items of most significance, ऐसे आइटम जिसके ऊपर हमने बहुत ज्यादा, ऐसे आइटम जिसके ऊपर हम लोगों ने बहुत ज्यादा, ऐसे आइटम जिसके ऊपर हम लोगों ने बहुत ज्यादा मेहनत की हो, बहुत ज्यादा मेहनत की हो, बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट मेहनत की हो, ठीक है, वो हमारे लिए क्या होते हैं, वो हमारे लिए होते हैं की audit मैटर दोस्तों, they are key audit matter. अब की audit मैटर के बारे में, ठीक है, की audit मैटर के बारे में हमने क्या कम्युनिकेशन, की audit मैटर के बारे में, की audit मैटर के बारे में हमने क्या कम्युनिकेशन करना चाहिए टीसीडब्ल्यूजी को, ये क्वेश्चन आएगा दोस्तों। बच्चे देखकर कंफ्यूज आएंगे, भाई की audit मैटर है 701 के हिसाब से लिखूं क्या, या फिर अरे ये कम्युनिकेशन के बारे में बात कर रहे हैं। बहुत सी बार बच्चे समझ ही नहीं पाएंगे, ठीक है, कम्युनिकेशन की बात कर रहा है, communication of key audit matter की बात कर रहा है, ऐसे 260 के हिसाब से इसका जवाब देना पड़ेगा, ऐसे 260 के हिसाब से इसका जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। एग्जाम में पूछने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, एग्जाम में पूछने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, ठीक है। स्टडी मटेरियल में आया ये, आइए, ये मैंने थ्योरी भी दी है प्रॉपर हेडिंग के साथ में, और मैंने एक छोटा सा चार्ट भी बना के रखा है, बहुत सिंपल, ठीक है। ऐसे 260 क्या बोलता है? ऐसे 260 बोलता है कि key audit matter, key audit matter एक बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, it is a matter which affects audit report. इसके बारे में टाइमली कम्युनिकेशन होना चाहिए, इसके बारे में टाइमली कम्युनिकेशन, इसके बारे में टाइमली कम्युनिकेशन होना चाहिए टीसीडब्ल्यूजी के साथ में। सही बात है। इसलिए आप सबसे पहले planning stage communication, planning stage पे आप देख लीजिए कि कौन से कौन से एरिया में बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है, कौन से कौन से एरिया हमारे लिए की audit मैटर बन सकते हैं इस पर्टिकुलर audit में, इसका अंदाजा लगाइए, उसकी लिस्ट बनाइए और जाकर कम्युनिकेट कर दीजिए टीसीडब्ल्यूजी को, माननीय महोदय, माननीय महोदय ये चीजें की audit मैटर बन सकती है, आपको पहले ही बता रहा हूं ताकि आगे जाके आपको शौक ना लगे, आगे जाके आपको शॉप ना लगे। फिर रिपोर्टिंग स्टेज में एक ड्राफ्ट रिपोर्ट बनाकर की audit मैटर को ड्राफ्ट करके अच्छे से कि भाई एग्जैक्टली ये की audit मैटर होगा, इसके बारे में हम ये ये बातें लिखने वाले वो भी बता दीजिए। तो यस, टाइमली बेस पे कम्युनिकेशन होना चाहिए। प्लानिंग स्टेज में भी कम्युनिकेशन होना चाहिए की audit मैटर का, प्लानिंग स्टेज में भी कम्युनिकेशन होना चाहिए की audit मैटर का, और रिपोर्टिंग स्टेज, आपकी जो रिपोर्टिंग स्टेज में उसमें भी कम्युनिकेशन होना चाहिए की audit मैटर का। फिर आप बताएंगे बेनिफिट्स टू ऑडिटर। अगर इसके बारे में आप कम्युनिकेशन कर ले तो रोबोस्ट टू वे कम्युनिकेशन, बहुत कुछ ऑडिटर को सीखने को समझने को मिलेगा। दोष चार्ज विद गवर्नेंस से इतनी बात ही होगी की audit मैटर को लेकर कि ऑडिटर का नॉलेज बढ़ जाएगा, ऑडिटर का सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन बढ़ जाएगा, उसको बहुत सारा एविडेंस मिल जाएगा। ऑडिटर के लिए ये कम्युनिकेशन करना बहुत बेनिफिशियल है, टीसीडब्ल्यूजी के लिए बहुत बेनिफिशियल है। सबसे पहले तो टीसीडब्ल्यूजी जब ये कम्युनिकेशन आप करते हो, ठीक है, तो रिकॉग्नाइज होता है कि दोष चार्ज विद गवर्नेंस बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट लोग हैं और उनके साथ में सारी इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस की जा रही है। रिकॉग्नाइज होता है उनका इंपॉर्टेंट रोल, ठीक है। दोष चार्ज विद गवर्नेंस समझ पाते हैं, समझ पाते हैं कि क्या चीजें ऑडिटर के मन में चल रही है, वो क्लैरिफिकेशन दे सकते हैं। These are benefits to TCWG. दोष चार्ज विद गवर्नेंस का रोल इंपॉर्टेंट बन जाता है, उनकी वैल्यू बढ़ जाती है, ये बेनिफिट्स है, ठीक है। आ, उनको फर्दर क्लैरिफिकेशन, अगर उनको ऐसा लगता है कि ऑडिटर के दिमाग में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो क्लैरिफिकेशन देकर उसको दूर कर सकते हैं। जब उनको ये पता चलता है कि ये की audit मैटर बनने वाला है, लोग इस पे ज्यादा ध्यान देने वाले हैं, तो नोट्स टू अकाउंट्स में उन चीजों का एडिक डिस्क्लोजर बढ़ा सकते हैं, डिटेल में डिस्क्लोजर दे सकते हैं, प्रॉपर डिस्क्लोजर दे सकते हैं, ताकि लोगों के मन में कंफ्यूजन ना रहे। ये बेनिफिट्स टू टीसीडब्ल्यूजी। तो आप बहुत सिंपल सिंपल तीन बातें बताएंगे। 260 टाइमली बेस पे कम्युनिकेट करने बोलता है प्लानिंग स्टेज और रिपोर्टिंग स्टेज कम्युनिकेशन। 260 किस तरह कम्युनिकेशन की बात करता है वो आप बताएंगे, बेनिफिट्स टू ऑडिटर आप बताएंगे और बेनिफिट्स टू टीसीडब्ल्यूजी आप बताएंगे। दोस्तों फिर मैं बता रहा हूं, बच्चे आंसर को, बच्चे आंसर के अंदर कौन से मुद्दे जाने चाहिए, कौन से मुद्दे जाने चाहिए, इसको समअप, इसको समअप नहीं कर पाते। कौन से मुद्दे जाने चाहिए पहले दिमाग में वो फिट होना चाहिए, फिर एक एक पॉइंट लिख के उसका एक एक लाइन के अंदर लिखना चाहिए कि भाई ये बात है, ये बात है, ये बात है, ये बातें मुझे लिखनी पड़ेगी उसकी, ठीक है। अच्छा लैग हो रहा था, okay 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 okay, क्या मेरा ध्यान नहीं था लैग के ऊपर? I hope आपके दिमाग में क्लैरिटी है, ठीक है, ओके। नाउ चलिए ठीक है, देखते हैं। अच्छा वीडियो लैग, कभी कभी लैग हो रहा है, कभी कभी लैग हो रहा है, ओके चलिए मेरा ध्यान रहेगा उसके ऊपर, मेरा ध्यान रहेगा, अगर लैग होगा तो मेरा ध्यान रहेगा उसके ऊपर।
चलिए आइए दोस्तों, देखिए फटाफट फटाफट। तो बड़ा प्यारा सा, बहुत ही लवली सा स्टैंडर्ड्स थे, हम लोग खत्म कर रहे हैं। ऐसे 250 में बहुत प्यारी चीजें थी, मुझे लग, बहुत लगता है 250 से क्वेश्चन आने के चांस बहुत ज्यादा है। 260 के अंदर बहुत प्यारी बातें थी, कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन वो हम लोगों ने देख ली, बहुत ही प्यारा सा था कि audit मैटर कम्युनिकेशन होना चाहिए। अब जॉइंट audit बचपन से हम लोग पढ़ रहे हैं, जॉइंट audit, जॉइंट audit हम बचपन से पढ़ रहे हैं। आइए दोस्तों, क्या क्वेश्चन बनाया, दिल जीत लिया इस क्वेश्चन, दिल जीत लिया इस क्वेश्चन ने। इंस्टीट्यूट ने क्या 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 मैं बताऊं, क्या क्वेश्चन बनाया, तूफान तूफान माइंड ब्लोइंग क्वेश्चन बनाया, माइंड ब्लोइंग उन्होंने क्वेश्चन बनाया। आइए आइए, क्या माइंड ब्लोइंग क्वेश्चन बनाया ये मैं आपको बताता हूं, क्या माइंड ब्लोइंग उन्होंने क्वेश्चन बनाया आपके, क्या माइंड ब्लोइंग उन्होंने क्वेश्चन बनाया। तो आपका एक पब्लिक सेक्टर बैंक है, ठीक है, एक पब्लिक सेक्टर बैंक, ठीक है, कोई भी बैंक है, कोई भी एंटिटी है, उसमें जॉइंट ऑडिटर्स अपॉइंट हुए, जॉइंट ऑडिटर्स अपॉइंट हुए, ठीक है। जॉइंट ऑडिटर्स ने बोला कि जो बैंक के अंदर जो पूरा आईटी सिस्टम है उसको कॉमन एरिया में डालते हैं, जो उसको कॉमन एरिया में डाल देते हैं। सब लोगों ने मिलकर, सब लोगों ने मिलकर उस कॉमन एरिया के डिसीजंस लिए, उसकी प्लानिंग की कि भाई उसकी पूरे डिसीजंस लिए, उसकी पूरी प्लानिंग ली, आ, पूरी प्लानिंग की उन्होंने कि ये जो आ, हम लोग क्या क्या हम लोग क्या अप्रोच फॉलो करेंगे, इसको कैसे टेस्ट करेंगे, कितना मैनुअल चेकिंग करेंगे, कितना ऑटोमेटेड चेकिंग करेंगे, कितने लोगों को लगाएंगे, किस तरह के चेकलिस्ट हम अप्लाई करेंगे एंड सो ऑन। उसके पूरे कॉमन एरिया के डिसीजंस लिए, कॉमन एरिया की प्लानिंग ली, ठीक है, क्या क्या चेक होगा, कैसे चेक होगा, कितने डेप्थ में चेक होगा, कौन सी चेकलिस्ट को लगाया जाएगा, ये सब कुछ बातें तय की, कौन क्या काम करेगा, वो पूरा किया। अब उसमें से एक बंदे को जिम्मेदारी दी थी, एक बंदे को जिम्मेदारी दी थी कि भाई कॉमन एरिया की ये चीज, ये चीज तू करेगा, ये चीज तू करेगा, करेक्ट, एक्चुअल audit प्रोसीजर तू परफॉर्म करेगा, एक्चुअल audit प्रोसेस तू करेगा। नाउ अब वो कॉमन एरिया, ठीक है, तू करेगा ऐसा बोला गया था, लेकिन वो audit प्रोसीजर परफॉर्म नहीं की गई, उसको बराबर परफॉर्म नहीं किया गया, परफॉर्म नहीं किया गया, और उसकी वजह से हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो जाए, प्रॉब्लम हो गया, ऐसा जो भी है।
जिम्मेदारी किसकी रहेगी? जिम्मेदारी किसकी रहेगी? देखो एरिया कॉमन है, एरिया कॉमन है, सब लोग मिलकर चेक करेंगे, तय किया गया था, उसके साथ में बैठकर डिसीजंस लिए गए, साथ में बैठकर प्लानिंग की गई, प्लानिंग की गई, और उसमें से कुछ चीजें चेक करने की जिम्मेदारी एक बंदे को दी गई कि इतना तू चेक करना कॉमन एरिया में। उसने वो काम बराबर नहीं किया, उसने वो काम बराबर नहीं किया और उसके वजह से कुछ भी हो सकता था। अब जिम्मेदार है, कॉमन एरिया में दिक्कत हुई है, क्या सभी ज्वाइंट ऑडिटर जिम्मेदार होंगे? क्या सभी ज्वाइंट ऑडिटर जिम्मेदार होंगे? Whether all the joint auditors will be responsible, या फिर जो बंदे को काम दिया गया था जिसने एग्जीक्यूट इसको नहीं किया वो जिम्मेदार रहेगा। 90% जनता बोलेगी ये तो कॉमन एरिया, 90% जनता बोलेगी ये तो कॉमन एरिया, और कॉमन एरिया है तो सबको जिम्मेदार बनाना चाहिए। एग्जैक्टली, लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। पहली बार ये क्वेश्चन पूछा है, लवली प्यारा क्वेश्चन पूछा है। आइए आपको सबसे पहले यहां पे समझाना पड़ेगा कहां पे जॉइंट एंड सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, कहां पे जॉइंट एंड सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ठीक है, हमने हमारे audit टाइटेनियम बुक में S A two ninety nine dot hundred में बिल्कुल ऐसा ही बताया, उसी का मैंने चार्ट बनाया, उसी का मैंने चार्ट बना दिया, उसी का मैंने चार्ट बनाया। ठीक है, देखिए, देखिए ये सेशंस के अंदर ये चिंता मत करिए, जब भी लैग होगा, चिंता मत करिए, चिंता मत करिए, जब भी लैग होगा मैं नहीं पढ़ाऊंगा। ठीक है, जब भी लैग होगा मैं नहीं पढ़ाऊंगा, मैं रुक जाऊंगा थोड़ी देर के लिए, तो आपका, ठीक है, ठीक है, तो आपका, आ, आपको, आपका कुछ भी मिस नहीं होगा, कुछ भी मिस नहीं होगा, डोंट वरी अबाउट इट। ठीक है, so don't worry, I will, क्योंकि मेरा पूरा नजर है, लैग है कि नहीं उसके ऊपर पूरी नजर है मेरी। आइए दोस्तों, ठीक है, अब पहले आपको समझाना पड़ेगा, पहले आपको समझाना पड़ेगा जॉइंट एंड सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में, जॉइंट एंड सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में आपको समझाना पड़ेगा और सेपरेट फिर हम आएंगे उसके ऊपर। कौन से चीजों को लेकर जॉइंट एंड सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सभी जॉइंट ऑडिटर जिम्मेदार है। कॉमन एरिया को लेकर जॉइंट एंड सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉमन एरिया की डिसीजंस और प्लानिंग को लेकर जॉइंट एंड सेवरल जिम्मेदारियां हैं। कौन सी मेथड लगानी, कैसे, ठीक है, कॉमन एरिया, कॉमन एरिया की जॉइंट एंड सेवरल जिम्मेदारी है, उसके सारे डिसीजंस और प्लानिंग की वापस जॉइंट एंड सेवरल जिम्मेदारी है। Agreed matter, sir agreed matters क्या होते हैं? अग्रीड मैटर्स क्या होते हैं? कोई एरिया को पहले, ठीक है, सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी में डाला था, लेकिन वो ऑडिटर भाग कर आया, नहीं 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 नहीं, ये फॉरेन ब्रांच मेरे से अकेले से नहीं संभल रही है, इसमें बहुत सारे बिजनेस इन्वॉल्व है, बहुत कॉम्प्लिकेशन इन्वॉल्व है, प्लीज इसको कॉमन एरिया में डाल दो। अगर बाकी लोग मानते हैं तो वो भी आ जाएगा। तो कॉमन एरिया की जिम्मेदारी, ठीक है, जॉइंट एंड सेवरल होती है, उसके डिसीजंस और प्लानिंग जॉइंट एंड सेवरल होती है, agreed matter joint and several होते हैं, ठीक है, जॉइंट एंड सेवरल होते हैं। नाउ अब फिर उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लगने वाला लॉ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लगने वाला लॉ जैसे आपका शेड्यूल 3, बैंकिंग रेगुलेशंस, आईआरडीए रेगुलेशन, ये भी कॉमन जिम्मेदारी है। उसका प्रेजेंटेशन डिस्क्लोजर कॉमन जिम्मेदारी है। audit रिपोर्ट को लगने वाला law, rules, regulation, professional standards पूरी कॉमन जिम्मेदारी है। तो कॉमन एरियाज की जिम्मेदारी जॉइंट एंड सेवरल है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की जिम्मेदारी जॉइंट एंड सेवरल है, audit रिपोर्ट की जिम्मेदारी जॉइंट एंड सेवरल है, ठीक है। सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो आप एरिया डिवाइड कर चुके हो, जो आप एरिया डिवाइड कर चुके हो, अलोकेट कर चुके हो, सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, उस एरिया का रिस्क निकालना सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स को अंडरस्टैंड करना, इवैल्यूएट करना, टेस्ट करना सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। फिर, फिर उस एरिया का, उस एरिया का nature, timing, extent of audit procedure तय करना, उसको एग्जीक्यूट करना सेपरेट जिम्मेदारी है। और यहां पे आता है जबरदस्त, ठीक है, कॉमन एरिया की प्लानिंग कलेक्टिव है, कॉमन एरिया की प्लानिंग जॉइंट एंड सेवरल है, लेकिन उसका एग्जीक्यूशन सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कॉमन एरिया में अगर तय हुआ कि भाई हमको तीन चीजें चेक करनी है, ऑडिटर ए तू ये चेक करेगा, ऑडिटर बी तू ये चेक करेगा, ऑडिटर सी तू ये चेक करेगा। कॉमन एरिया की प्लानिंग, कॉमन एरिया की प्लानिंग, कॉमन एरिया के डिसीजंस, कॉमन एरिया की प्लानिंग, मोटा मोटा common area joint and several है। लेकिन अगर तय हुआ कि उसमें एग्जीक्यूशन में तू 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 तीन लोग ये तीन काम करेंगे, execution is a separate responsibility. अगर प्लानिंग में प्रॉब्लम है तो जॉइंट एंड सेवरल, प्लानिंग में प्रॉब्लम है तो जॉइंट एंड सेवरल जिम्मेदारी के अंदर जाएगा। डिसीजंस गलत लिए गए जॉइंट एंड सेवरल में जाया जाएगा। एग्जीक्यूशन नहीं हुआ, एग्जीक्यूशन नहीं हुआ, it is a separate responsibility. दोस्तों मैंने आपको बताया, देखिए अपना एटीट्यूड सही रखिए, ठीक है, देखिए अपना एटीट्यूड सही रखिए दोस्तों। कुछ लोग ये क्वेश्चन देखकर घबरा जाएंगे, अरे भाई इंस्टीट्यूट कितना गहरा मार रहा है। कुछ लोग बहुत खुश रहेंगे, yes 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 yes, knowledge आ गया, नॉलेज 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 आ गया। मैं आप लोगों को बता रहा हूं एटीट्यूड सही रखने की जरूरत है। भाई साहब हमारे हाथ में क्या है, टाइम को अच्छे से यूज करना। जितना ज्ञान बढ़िया जबरदस्त अपने को मिल रहा है वो ज्ञान को आप समेट लो, वो ज्ञान को आप समेट लो, वो ज्ञान को आप कलेक्ट कर लो दोस्तों, ठीक है।
अगर किसी ने यह क्वेश्चन एक बार किया है तो एग्जाम में क्रैक कर सकता है। मैं स्टैम्प पेपर पे लिख के रहता हूं कि भाई बड़े से बड़े बंदे को प्रॉब्लम हो जाएगा अगर ये क्वेश्चन पहले नहीं किया है तो वो एग्जीक्यूशन नहीं कर पाएगा। इसीलिए ये क्यू एंड ए अपने आप में, ये क्यू एंड ए अपने आप में प्रिपरेशन है, एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज नहीं है, प्रिपरेशन है। तो बहुत ही प्यारा था कि planning is a joint and several responsibility and execution is a separate responsibility. तो यहां पे आपको बताना था ये सब डिस्कस करके कि डीएस एंड एसोसिएट ही जिम्मेदार रहेंगे, डीएस एंड एसोसिएट ही जिम्मेदार रहेंगे। Now that was wonderful guys, क्या क्वेश्चन, दिल जीत लिए हो, दिल जीत लिए हो, ये क्वेश्चन है। आइए दोस्तों, नाउ क्विकली आइए, ठीक है, स्टडी मटेरियल 23 में, स्टडी मटेरियल 23 में वापस, वापस क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बार बार रिपीट भी हुआ है, भयंकर रिपीटेशन है, भयंकर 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 लेवल के रिपीटेशन है, ठीक है, और बार बार ये पूछा जाता है, बार बार ये बार बार ये पूछा जाता है आपको, ठीक है। नाउ देखिए क्या क्वेश्चन है वो मैं आपको बता रहा हूं। तीन जॉइंट ऑडिटर्स हैं, तीन जॉइंट ऑडिटर्स हैं, उन्होंने तीन जॉइंट ऑडिटर्स हैं, उन्होंने अपने अपने एक्चुअरीज को अपॉइंट किया है, एक्चुअरीज को अपॉइंट किया है, और दो जॉइंट ऑडिटर बोलते हैं कि हम एक एक्चुअरी की रिपोर्ट को लेकर आगे बढ़ेंगे और एक बोलता है नहीं मेरा अलग है। तो बेसिकली डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। एक मुद्दा यह है कि जॉइंट ऑडिटर्स के बीच में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि रिपोर्टिंग कैसी होनी चाहिए। तो बहुत सिंपल है, हम जानते हैं, ठीक है, अपनी अपनी रिपोर्ट देंगे, जो लोग का ओपिनियन अलग है वो अपनी रिपोर्ट बनाएंगे, दो लोग का ओपिनियन अलग है वो अपनी एक रिपोर्ट बना देंगे, और जिस बंदे का ओपिनियन अलग है एक्चुअली को लेकर वो अपनी रिपोर्ट बना देगा, ठीक है। अब, अब यहां पर जिम्मेदारी, फिर बोले जिम्मेदारी किसकी क्या होगी वो भी बताइए, कौन सी चीजें जॉइंट एंड सेवरल में जाएंगी, कौन सी सेपरेट में जाएगी। तो रिपोर्टिंग के बारे में भी पूछा है और जिम्मेदारी के बारे में पूछा है, ठीक है। अब नीचे यस दोस्तों लैग है, मुझे पता है, lag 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 lag, ठीक है। एक मिनट होल्ड करिए, मैंने बोला जब भी ऐसा लैग आता है तो मैं रुक जाता हूं, जब भी ऐसा लैग आता है तो मैं रुक जाता हूं, ठीक है। मैं एक काम करता हूं, इंटरनेट चेंज करता हूँ।
Okay, now listen, मैं फिर से ये क्वेश्चन आपको बता दे रहा हूं, फिर से ये क्वेश्चन, फिर से क्वेश्चन आपको बता दे रहा हूं, ठीक है। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है। इन्होंने कंसोलिडेशन को कॉमन एरिया में डाला, ब्रांचेस को, ब्रांचेस को इन्होंने, ब्रांचेस को इन्होंने इंडिविजुअल, फिर लगा रहा है, ठीक है। अब तो इन्होंने डिवीजन एकदम सही किया, डिवीजन एकदम सही किया। इन्होंने एक गलती पकड़ी, ठीक है, गलती पकड़ी इन्होंने मेजॉरिटी रूल के हिसाब से, मेजॉरिटी रूल के हिसाब से रिपोर्टिंग कर डाली, मेजॉरिटी रूल के हिसाब से रिपोर्टिंग कर डाली, ठीक है। और सब्सिक्वेंटली फ्रॉड आया, सब्सिक्वेंटली बराबर उसी जगह पे जहां पे गलती थी वहां पे फ्रॉड आया, सब्सिक्वेंटली बराबर उसी जगह पे फ्रॉड आया। क्या होगा, ध्यान दीजिए, listen, very very interesting question, बहुत इंटरेस्टिंग। सबसे पहले, ठीक है, आपको डिवीजन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बात करना कि डिवीजन होता है, कुछ कॉमन एरिया होते हैं, कुछ डिवाइडेड एरिया होते हैं, अलोकेटेड होते हैं। इन्होंने जो डिवीजन किया है ना, बिल्कुल सही किया, एब्सोल्युटली फाइन। इन्होंने कंसोलिडेशन को कॉमन एरिया में डाला, ब्रांचेस को इन्होंने इंडिविजुअल एरिया में डाला, बिल्कुल सही किया है, बिल्कुल सही किया है, बिल्कुल जबरदस्त किया है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बिल्कुल सही किया है, कोई दूर दूर तक प्रॉब्लम ही नहीं है दोस्तों। It's absolutely fine, it is wonderful. Reporting इन्होंने मेजॉरिटी रूल के हिसाब से की है, रिपोर्टिंग इन्होंने मेजॉरिटी रूल के हिसाब से की है, वो बिल्कुल गलत किया, ठीक है, वो बिल्कुल इन्होंने गलत किया, रिपोर्टिंग इन्होंने गलत की, रिपोर्टिंग मेजॉरिटी रूल्स के हिसाब से नहीं होनी चाहिए। अब एक बहुत बड़ा फ्रॉड मिला है एक ब्रांच के अंदर, कौन जिम्मेदार रहेगा भाई? ब्रांचेस जो थे, ब्रांचेस जो थे, ब्रांचेस जो थे वो अलोकेटेड था, वो सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है, वो सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है। कंसर्न्ड जो जॉइंट ऑडिटर है वो जिम्मेदार रहेगा। Let's freeze guys, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए। सबसे पहले आपको एस ए टू नाइनटी का रेफरेंस देना है, आपको बोलना है कि उसको डिवाइड करना पड़ता है काम को कॉमन एरिया अलोकेटेड एरिया में, उसको डॉक्यूमेंट करना पड़ता है, सबको साइन करना पड़ता है और इन्फॉर्म करना पड़ता है टीसीडब्ल्यू को, ये इस तरीके से हम काम करने वाले हैं, ठीक है। फिर आपको रिपोर्टिंग के बारे में बताना है, बस मैं ओरली बताया, रिपोर्टिंग के बारे में आपको बताना है कि रिपोर्टिंग के अंदर रिपोर्ट फाइनल करने पर सबसे पहले मिलना पड़ता है, सब अगर अग्री कर गए तो कंबाइंड रिपोर्ट देनी पड़ती है, नहीं करे तो सेपरेट रिपोर्ट देनी पड़ती है। जो लोग आपस में अग्री कर रहे हैं, तीन में से दो लोग, वो अपनी एक कंबाइंड रिपोर्ट देंगे, जो बंदा नहीं कर रहा वो अपनी सेपरेट रिपोर्ट देंगे। दोनों रिपोर्ट्स एक में को रेफर करते हैं। कंबाइंड रिपोर्ट में लिखा रहेगा और एक सेपरेट रिपोर्ट है उसको भी जरूर पढ़िए, सेपरेट रिपोर्ट में लिखा रहेगा और एक कंबाइंड रिपोर्ट है उसको जरूर पढ़िए। ओएमपी डाल के दोनों एक में को रेफर करेंगे, ठीक है। फिर आप बताओगे, ठीक है, फिर आप बताओगे कुछ चीजें जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी में आती है, कुछ चीजें सेपरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी में आती है, ठीक है। ये तीनों कॉन्सेप्ट आप डिस्कस करोगे और फिर आप कंक्लूजन दोगे। डिवीजन एकदम चकाचक है, एकदम सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिपोर्टिंग इन्होंने गलत की है, रिपोर्टिंग मेजोरिटी रूल के हिसाब से नहीं होती, सेपरेट। तीसरा, जिम्मेदार कौन, जिम्मेदार कौन, जो बंदे के फ्रॉड मिला था, जो बंदे का फ्रॉड मिला था उसकी जिम्मेदारी थी, उसकी जिम्मेदारी थी इसके बारे में, उसकी जिम्मेदारी थी कि इसके बारे में सबको पता होना चाहिए, भाई साहब वो कंसर्न बंदा जिम्मेदार रहेगा। तीन मुद्दों को इन्होंने टच किया, क्या प्यारा क्वेश्चन बनाया, क्या प्यारा क्वेश्चन बनाया। तीन मुद्दे इसके अंदर इन्वॉल्व है, तीन मुद्दे इसके अंदर इन्वॉल्व है और तीनों का आपको जवाब देना पड़ेगा। बहुत प्यारा क्वेश्चन इन्होंने बनाया, बहुत ही लवली क्वेश्चन बनाया नए स्टडी मटेरियल में। कॉन्सेप्ट्स मतलब एप्लीकेशन ऑफ स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग लेकर है। और दोस्तों फिर मैं बता रहा हूं, ठीक है, आप, आपके पास आप बिल्डिंग ब्लॉक्स, आपका जो इस प्रोसेस पॉजिटिव एटीट्यूड से एंजॉय करते हो चलो, आपको कंटिन्यू दिमाग में एंजॉय करते हो चलो, वाह क्या क्वेश्चन है, मजा आ गया, ठीक है, कॉन्सेप्ट दिमाग में फिट हो गए, इसकी मदद से तो मैं स्टैंडर्ड को और अच्छे समझ रहा हूँ, मेरे को तो और याद हो जा रहा है, ठीक है, इसकी मदद से मैं दस और क्वेश्चन सॉल्व कर लूंगा, बीस और एमसीक्यू सॉल्व कर लूंगा। इस एटीट्यूड से चलो, मजा आ रहा है बहुत ज्यादा, बैक ऑफ द माइंड बोलते रहो, प्रोसेस में मजा आ रहा है, क्वेश्चन में मजा आ रहा है, कॉन्सेप्ट मुझे याद हो जा रहा है, मजा आ रहा है। इस तरीके से आपको चलना पड़ेगा, आपको एंजॉय करते हुए चलना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। एंजॉय करते चलोगे तो आप बहुत आगे जाओगे और बहुत लंबा खेल जाओगे। नाउ आइए, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहा तो क्या करना, ये अभी हम लोग डिस्कस करके आ गए, यहां पे लिखा हुआ है ठीक है, अभी हम लोग डिस्कस करके आए, audit रिपोर्ट बनाने से पहले इनको आपस में बैठ के डिस्कस करने पड़ते हैं अपने कंक्लूजन्स, और कोशिश करनी पड़ती है कॉमन, कॉमन कंक्लूजन पे पहुँचने की। ठीक है, अगर एक कॉमन कंक्लूजन पे पहुँच गए, अग्री कर गए, तो कॉमन audit रिपोर्ट जाती है। अगर अग्री करेंगे सेपरेट audit रिपोर्ट जाएगी। ठीक है, जो लोग आप सेपरेट audit रिपोर्ट, जो लोग आपस में अगर अग्री कर रहे होंगे वो अपनी कंबाइंड बना लेंगे, जो अग्री नहीं कर रहे अपनी सेपरेट रिपोर्ट बना देंगे। और तो दो रिपोर्ट्स बनेगी और दोनों एक में को रेफर करेंगे, दोनों में ओएमपी आएगा, other matter paragraph as पर एस ए सेवन जीरो सिक्स, सेवन जीरो सिक्स के हिसाब से आपका, सेवन जीरो सिक्स के हिसाब से आपका ओएमपी आएगा। ठीक है, आइए दोस्तों आगे। Okay guys, we are through with one more lovely thing. एक और बहुत प्यारी चीज हम लोगों ने खत्म कर दी। ठीक है गाइस, बहुत ही प्यारे प्यारे, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस है, बहुत प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट्स है, उसका बहुत प्यारा प्यारा एप्लीकेशन है। इससे आपकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग सुपर हो जाएगी। ठीक है, पॉइंट्स कौन से आपको फोकस करने हैं उसमें भी क्लैरिटी आ जाएगी, there will be very much good clarity, उसमें भी क्लैरिटी आ जाएगी। रिटेंशन, रिटेंशन कैसे करना वो आपको बताओ, रिटेंशन भी आपका इंप्रूव हो जाएगा और ये चीजें हो जाएगी तो डेफिनेटली बहुत प्यारे आंसर्स आपके उतरेंगे, एमसीक्यूज और सबको आप बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से आप सॉल्व कर पाओगे। ठीक है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे इंटरप्रीट, कैसे इंटरप्रीट किया जा रहा है, कैसे इंटरप्रीट किया जा रहा है, फिर कैसे इंपॉर्टेंट मुद्दों को हाईलाइट किया जाता है और फिर वो मुद्दों को याद रखा जाता है। ठीक है, नाउ आइए S A four zero two service organisation, S A four zero two service organisation study material, भाई साहब लंबे समय से क्वेश्चन पेंडिंग है, ये क्वेश्चन लंबे समय से पेंडिंग है। नवंबर तेरह एग्जाम में आखिरी बार आया था, नवंबर तेरह एग्जाम में आखिरी बार आया था, उसके बाद से घूम रहा है, घूम रहा है ये क्वेश्चन। नवंबर नाइनटीन मॉक में लास्ट टाइम आया था, अब इसकी एंट्री हुई है, अब इसकी एंट्री हुई है स्टडी मटेरियल ट्वेंटी थ्री में। अब इसका इंपॉर्टेंस गजब का बढ़ गया, अब इसका इंपॉर्टेंस गजब का बढ़ गया। ठीक है, ध्यान दीजिए, जब कोई क्लाइंट अपना काम बाहर आउटसोर्स करता है, जब कोई क्लाइंट अपना काम बाहर आउटसोर्स करता है, ठीक है, बाहर वाले की मदद लेता है, बाहर वाले की मदद लेता है, तो बाहर वाले को हम लोग बोलते हैं सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। जो मदद कर रहा है, जो सर्विसेज दे रहा है, ठीक है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। और जो एंटिटी ये सर्विसेज ले रही है उसको बताए यूजर एंटिटी।
यूजर एंटिटी। अब एक बहुत फेमस क्वेश्चन इसमें आता है, ठीक है, एक बहुत फेमस क्वेश्चन इसमें आता है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन आता है कि भाई साहब आप अगर ऐसी सिचुएशन आपकी रहे, ऐसे ऐसी सिचुएशन अगर रहे, अगर ऐसी सिचुएशन है तो आपने क्या अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना चाहिए, आपने क्या अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना चाहिए, what understanding you should obtain, what understanding you should obtain, what should be the source of information, कहां से वो इंफॉर्मेशन, अगर आप, अगर वो अंडरस्टैंडिंग आप ऑब्टेन नहीं कर पा रहे हैं तो आपने क्या करना चाहिए। तीन क्वेश्चंस है। जब भी आपको आउटसोर्सिंग मिले तो आपने क्या अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करना चाहिए, क्या जानकारी आपने लेनी चाहिए, कहां से लेनी चाहिए, और अगर आपको जानकारी नहीं मिले तो आपने क्या करना चाहिए, व्हाट यू शुड डू, ठीक है, व्हाट यू शुड डू। चलिए अपने यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल है वो मैं आपको बता दूं और उसके बाद में क्विकली उसके बाद में हम लोग चलते हैं। तो हमारे एग्जाम्पल में यूजर एंटिटी ने अपना सैलरी प्रोसेसिंग का काम आउटसोर्स किया है, सैलरी प्रोसेसिंग का काम आउटसोर्स किया है, सैलरी प्रोसेसिंग का काम सामने वाले को आउटसोर्स किया है। मतलब इन शॉर्ट हम सैलरी प्रोसेसिंग सर्विसेज ले रहे हैं, सैलरी का काम उसको दिया है, मतलब सैलरी प्रोसेसिंग सर्विसेज उससे हम लोग ले रहे हैं। तो वो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन हो गया और हम लोग यूजर एंटिटी हो गए, ठीक है। आज के डेट में क्या काम होता है, क्लर्क ट्रिप्लिकेट में जितने भी नए, जितने भी नए अपॉइंटमेंट्स होते हैं या अपॉइंटमेंट्स के बाद में प्रमोशंस होते हैं या प्रमोशंस, प्रमोशंस होते हैं या फिर प्रमोशंस के अलावा ट्रांसफर्स होते हैं या फिर कोई टर्मिनेशन होते हैं, रिटायरमेंट होता है, इन सब के डॉक्यूमेंट एक क्लर्क बनाता है और ट्रिप्लिकेट में हर चीज के ट्रिप्लिकेट में डॉक्यूमेंट बनाता है। एचआर हेड जाता है, एचआर की टीम उसको देखती है, एचआर हेड का साइन सिग्नेचर उस पर जाता है। बनाने वाला क्लर्क है, बनाने वाला क्लर्क है, उसको अप्रूव करने वाला एचआर हेड है, एचआर हेड है, और फिर उसके बाद में उसको देखने वाला आपका सीएफओ है, सीएफओ की साइन और सिग्नेचर जाती है, ठीक है। और अब एक कॉपी, एक कॉपी twenty fifth of every month और पूरी इंफॉर्मेशन के साथ में सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को जाती है। एक कॉपी एम्प्लॉय को मिलती है और एक कॉपी वो अपने पास रखते हैं। ट्रिप्लिकेट में चीजें बनती है, एक कॉपी उनके पास जाती है, एक कॉपी एम्प्लॉय के पास जाती है, एक कॉपी खुद के पास रहती है, ठीक है। ये जो पूरा काम हो रहा है, ये जो स्टेप है वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये चार स्टेप्स होते हैं। आता हूं फिर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में जैसी इंफॉर्मेशन मिलती है, नरेश नरेश एनवलप को ओपन करता है, रीड करता है, कंफर्म करता है, इतनी ही इंफॉर्मेशन थी ना, इतने ही अपॉइंटमेंट्स थे ना, इतनी प्रमोशन थे ना, इतनी ट्रांसफर्स थे ना, इतनी रिटायरमेंट थे ना, वो कंफर्म करता है। इसको बोलते हैं इंटरेक्शन, इसको बोलते हैं interaction between user entity and service organisation, interaction चल रहा है, ठीक है। महेश उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में उसको कन्वर्ट करता है। जिग्नेश उसको प्रोसेसिंग के लिए अपलोड करता है। इंफॉर्मेशन आई तो एक बंदे ने कंफर्म किया, दूसरे ने उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट किया, तीसरे ने उसको अपलोड किया प्रोसेसिंग की। गणेश, गणेश ठीक है, फाइनल प्रोसेसिंग के बाद में जो एक्सेल फाइल होती है उसको देख करके मेल करता है, इस महीने की आपकी इतनी सैलरी है। मैनेजमेंट की टीम, ठीक है, ईमेल होता है, सिक्योर्ड ईमेल होता है। यहां पे मैनेजमेंट की टीम बैठी है, मैनेजमेंट की टीम पहले उसको चेक करती है, देखती है कि सारे टोटल एम्प्लॉइज बराबर है ना, दस एम्प्लॉय की सैलरी रिकम्प्यूट करती है, तीन महीने का मंथली ग्राफ बनाते हैं कि सब नॉर्मल लग रहा है ना, इंक्रीज डिक्रीज है तो क्यों है, जस्टिफाइड है ना, फिर जाके सैलरी का पेमेंट होता है, ठीक है। तो ये दस स्टेप्स हो रहे हैं। ये जो स्टेप वन टू फोर है आउटसोर्सिंग में दस स्टेप हो रहा है। ये जो स्टेप वन टू फोर है, ये जो वन टू फोर जो काम हो रहा है ना, वन टू फोर ये जो काम हो रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं complementary user entity control. Complementary user entity control मतलब क्या? यूजर एंटिटी के वो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को हेल्प कर रहा है अपना काम अच्छे से करने में, उसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री यूजर एंटिटी कंट्रोल। ऐसा आपको बोलना है, यूजर एंटिटी के वो कंट्रोल जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को हेल्प करते हैं उसको बोलते हैं complementary user entity control. Step number five to nine जो है उसको बोलते हैं internal control system at service organisation, internal control system at service organisation. और जो दसवां स्टेप है उसको बोलते हैं internal control system at user entity. वो चेक करता है कोई गड़बड़ तो नहीं है, उसको बोलते हैं internal control system at user entity. उसको रेलेवेंट कंट्रोल बोला जाता है कि भाई इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है, इसमें कोई गलती तो नहीं है, रिस्क को, आउटसोर्सिंग की रिस्क को कॉम्पनसेट करने के लिए। तो लेट्स फ्रीज गाइस, हम लोगों ने यहाँ पे आउटसोर्सिंग का मतलब समझा, हमने समझा सर्विस ऑर्गेनाइजेशन कौन है, यूजर एंटिटी कौन है। हमने यहाँ पे तीन तरह के कंट्रोल समझे, कॉम्प्लीमेंट्री यूजर एंटिटी कंट्रोल समझा, internal control at service organisation समझा कौन क्या काम कर रहा है, और जो आउटसोर्सिंग से डेटा जनरेट होता है उसको भी चेक किया जाता है क्योंकि आउटसोर्सिंग के अंदर भी रिस्क होती है, उसको बोलते हैं रेलेवेंट कंट्रोल। आ जाइए, अभी क्या इंफॉर्मेशन इकट्ठा करेंगे, कहां से इकट्ठा करेंगे, नहीं मिला तो क्या, इसकी एक बहुत ही, और मैंने आपको बताया दोस्तों, मैंने आपको बताया है कि यही क्वेश्चंस, यही क्वेश्चंस में से घुमा फिरा के चीजें आ सकती है। हो सकता है क्वेश्चन एग्जैक्टली ऐसा ना है, लेकिन इन्हीं किसी मुद्दों के ऊपर है, इन्हीं किसी मुद्दों के ऊपर क्वेश्चन आ जाए।
नाउ मैं आप लोगों को और एक बता दूं, मैं आप लोगों को और एक बता दूं, हम जो लेटेस्ट आंसर है वो लेते हैं। सीए इंस्टीट्यूट अपना ही आंसर चेंज करता रहता है, ठीक है। सीए इंस्टीट्यूट अपना ही, संदीप, सीए इंस्टीट्यूट अपना ही आंसर चेंज करता रहता है, अपना ही आंसर चेंज करता रहता है, उसमें कुछ इंक्रीज डिक्रीज करता रहता है, करेक्ट। जो लेटेस्ट आंसर होता है, हमारी टीम कंटिन्यूअसली चेक करती है कि उस क्वेश्चन का लेटेस्ट आंसर क्या है, what is the latest answer, और वो लेटेस्ट आंसर को हम इंक्लूड करते हैं, ठीक है। लेटेस्ट आंसर को हम लोग इंक्लूड करते हैं, तो हम लोग हमारे खुद के आंसर भी चेंज करते हैं एज पर सीए इंस्टीट्यूट। तो जो आंसर आपको परम में दिख रहा है वो लेटेस्ट आंसर है, करेक्ट। जो आंसर दिया वो एकदम परफेक्ट है, बैंग ऑन टारगेट है। अगर एक्चुअली के काम के लिए इवैल्यूएशन के बारे में अगर आप तीन चार लाइन लिखना चाहते हैं तो बिल्कुल लिख सकते हो, लेकिन बस मैं इतना ही बोलूंगा कि we do lot of research and उसके बाद हम चीजों को लिखते हैं। तो आप सीधा कंक्लूजन पे नहीं आए कभी कि सर ये सही नहीं है वो सही नहीं है, ठीक है। ये जो हमने लिस्ट दी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट, बाजू में हम लोगों ने टाइटेनियम के कॉन्सेप्ट नंबर दिए, बाजू में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट में बाजू में टाइटेनियम के कॉन्सेप्ट नंबर दिए। जो टाइटेनियम के कॉन्सेप्ट नंबर दिए वही तो इंपॉर्टेंट है, जो टाइटेनियम के कॉन्सेप्ट नंबर दिए वही तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आ जाइए, आइए आइए, अब देखिए दोस्तों, now listen, now listen. तो अगर आउटसोर्सिंग हुई ना दोस्तों, और मैं आपको बता रहा हूं, आपकी कोई कॉन्सेप्ट बुक हो, आपकी कोई कॉन्सेप्ट बुक होगी, आपकी कोई पुरानी बुक होगी जिसके अंदर ये बातें पूरी कवर्ड है, ठीक है, बिल्कुल आप उसको बेस बना सकते हैं, बिल्कुल आप उसको बेस बना सकते हैं, उसका आप रेफरेंस दे सकते हैं, उसको आप बेस बना सकते हो, उसको आप रेफरेंस दे सकते हो, लेकिन चीजों को, ठीक है, आप मार्क करके रखिए, ये चीजों को मार्क करते रखिए और रेगुलर बेसिस पे इसको करते रहिए। नाउ क्या अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करेंगे जब आउटसोर्सिंग होती है, तो क्या अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करेंगे। हमने इसको पॉइंट्स को बांटा हुआ है, कुछ पॉइंट्स है आपके सर्विसेज से रिलेटेड, कुछ पॉइंट्स है आपको सर्विसेज का नॉलेज लेना पड़ेगा, फिर आपको कुछ पॉइंट है सर्विस ऑर्गेनाइजेशन का नॉलेज लेना पड़ेगा, ठीक है, और आखिरी में आपको इंटरनल कंट्रोल्स का नॉलेज लेना पड़ेगा। आइए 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 आइए, सबसे पहले सर्विसेज, पहला पॉइंट आपको नेचर ऑफ सर्विस कि भाई परचेस में कोई परचेस में हेल्प ले रहे हैं कि प्रोडक्शन में हेल्प ले रहे हैं कि सेल में हेल्प ले रहे हैं कि रिकवरी में हेल्प ले रहे हैं कि अकाउंटिंग में हेल्प ले रहे हैं कि सैलरी में हेल्प ले रहे हैं। नेचर ऑफ सर्विस समझना पड़ेगा, उसका सिग्निफिकेंस समझना पड़ेगा, वो कितनी इंपॉर्टेंट चीज है आपको वो समझना पड़ेगा। क्या बहुत बड़े इनकम एक्सपेंस एसेट लायबिलिटी पे उसका इंपैक्ट है क्या, वो आपको समझ, आपको उसका सिग्निफिकेंस, उसका इंपॉर्टेंस समझना पड़ेगा। Is it directly affect, is it directly affecting our business? अगर कोई चीज प्रोडक्शन से रिलेटेड है तो वो डायरेक्टली हमारे बिजनेस पे इंपैक्ट डालती है, सेल्स से रिलेटेड डायरेक्टली हमारे बिजनेस पे इंपैक्ट डालती है। सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा नेचर ऑफ सर्विस और उसका सिग्निफिकेंस, उसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्या बिजनेस के उसके बिजनेस के ऊपर उसका बहुत हेवी इंपैक्ट है क्या, वो आपको समझना पड़ेगा, वो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। और उसकी वजह से आपकी इंटरनल कंट्रोल सिस्टम पे क्या इंपैक्ट हुआ है। पहले आपका पूरा डिपार्टमेंट था सैलरी प्रोसेसिंग का, पूरा डिपार्टमेंट था सैलरी प्रोसेसिंग का, बस अब आपका एक क्लर्क रह चुका है वो काम करने के लिए। We need to under-, we need to understand nature of services, what is the significance of that service और उसका क्या इंपैक्ट हुआ है इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स के ऊपर, ठीक है, पहले वो समझा। फिर आपको समझना है nature and materiality of transactions, exactly कौन से ट्रांजैक्शन बैलेंस और डिस्क्लोजर पे इंपैक्ट है। भाई ये जो सैलरी हमने प्रोसेसिंग आउटसोर्स की है, सैलरी अकाउंट पे इंपैक्ट है, बोनस अकाउंट पे इंपैक्ट है, कमीशन अकाउंट पे इंपैक्ट है, लीव एनकैशमेंट में इंपैक्ट है, ग्रेचुटी पे इंपैक्ट है, प्रोविडेंट फंड पे इंपैक्ट है, किस किस पे इंपैक्ट है वो आपको देखना पड़ेगा और उसकी मटेरियलिटी कितनी है। तो आपको नेचर ऑफ सर्विसेज, उसका सिग्निफिकेंस, उसका इंपैक्ट, फिर nature and materiality of transaction balance disclosure, कौन से चीजों पे इंपैक्ट है और वो कितनी मटेरियल है, सर्विसेज और उसके बारे में सोचना पड़ेगा। फिर कौन से ट्रांजैक्शन बैलेंस डिस्क्लोजर पे इंपैक्ट है, उसका नेचर और उसके मटेरियलिटी के बारे में सोचना पड़ेगा। फिर आपको सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचो, उसके साथ में क्या रिलेशनशिप है, क्या रिलेशनशिप है, क्या वो हमारी ग्रुप कंपनी है, क्या वो हमारी ग्रुप कंपनी है, वो देखो ग्रुप कंपनी नहीं है तो क्या उसके साथ में हमारा अग्रीमेंट है या फिर क्या हमारा उनके साथ में एमओयू है। Is it a group company or it is an outside company? Are we having agreement which is legally enforceable? Are we having MOU? What are the terms and conditions? कितना काम हमको करना है, कितना काम उनको करना है, वो समझो। डिग्री ऑफ इंटरेक्शन, ठीक है, कितना, कितना डिग्री ऑफ इंटरेक्शन है, कितना कम्युनिकेशन है। जितना ज्यादा डिग्री ऑफ इंटरेक्शन है, इतना ज्यादा कम्युनिकेशन रहेगा, ठीक है, उतनी ज्यादा चीजें कंफर्म होती रहेंगी, उतने इंटरनल कंट्रोल स्ट्रांग होते रहेंगे। आपको सर्विसेज को ध्यान में रखकर नेचर ऑफ सर्विसेज और related point, nature of transaction balance disclosure related point, ठीक है, सर्विसेज से आपके दो पॉइंट निकल के आ गए। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, किस तरह का रिलेशनशिप है, किस तरह का रिलेशनशिप है, किस तरह का इंटरेक्शन है, और दो पॉइंट निकल कर आ गए। और फिर अंडरस्टैंडिंग रेलेवेंट कंट्रोल, आउटसोर्सिंग की रिस्क को कॉम्पनसेट करने के लिए क्या रेलेवेंट कंट्रोल बनाए गए, क्या वो प्रोसीजर है, कौन उसको एग्जीक्यूट कर रहा है, ये जानकारी इकट्ठा करनी पड़ती है, ये जानकारी इकट्ठा करनी पड़ती है। सर्विसेज के बारे में सोचो, पॉइंट्स याद आ जाएंगे। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचो, पॉइंट याद आ जाएंगे। इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स के बारे में सोचो, पॉइंट याद आ जाएंगे। ठीक है, this is the understanding you are suppose to obtain. जब भी आउटसोर्सिंग दिखे तो ये जानकारी इकट्ठा करो। फिर इसके बाद में, ठीक है, आपको यूजर एंटिटी से आपको ये पूरी जानकारी, पूरी जानकारी यूजर एंटिटी से आपको जनरेट करनी पड़ती है, यूजर एंटिटी से। अब यूजर एंटिटी में कौन सी चीज आपके यूजर एंटिटी में, ठीक है, अब यहां पे उसके डिटेल्स आपको, यहां पर उसके डिटेल्स आपको मिल जाएंगे कि कहां कहां से आपको ये जानकारी मिलेगी। Sources of information, sources of information आपको यहां यहां से जानकारी मिलेगी। ये हमारे मॉड्यूल में भी नहीं है दोस्तों, सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन हमारे मॉड्यूल में भी नहीं है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट्स और अग्रीमेंट्स है, वहां से जानकारी मिलेगी। सबसे बड़ा लॉ, सबसे बड़ा अग्रीमेंट्स होते हैं, अग्रीमेंट्स है, वहां से जानकारी मिल जाएगी। फिर सिस्टम, सिस्टम के ओवरव्यू, सिस्टम का कोई मॉडल बना है तो वहां से मिल जाएगा। टेक्निकल मैनुअल्स है वहां से, यूजर मैनुअल है वहां से आपको मिल जाएगा। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन ने कोई रिपोर्ट्स भेजी है वो मिल जाएगा। उनके ऑडिटर ने कुछ रिपोर्ट मिली है, एस ऑडिटर, उससे आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इंटरनल ऑडिटर ने कुछ काम किया है, इंटरनल ऑडिटर के इंटरनल ऑडिटर्स और रेगुलेटरी अथॉरिटीज ऑन कंट्रोल कुछ रिपोर्टिंग की है, उससे आपको मिल जाएगी। मैनेजमेंट लेटर्स, कुछ अगर वीकनेसेस के लिए, इंटरनल कंट्रोल के वीकनेस के लिए मैनेजमेंट लेटर इशू होते हैं, वहां से आपको जानकारी मिल जाएगी। Let's freeze guys, these are sources, बहुत ही सिंपल है। सबसे बड़ा होता है अग्रीमेंट से जानकारी मिल जाएगी। अग्रीमेंट के बाद में सिस्टम ओवरव्यूज, उससे छोटा टेक्निकल मैनुअल, उससे छोटा यूजर मैनुअल, ठीक है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट, उनके ऑडिटर की रिपोर्ट्स, इंटरनल ऑडिटर की reports, it will be big source of information, it will be big source of information. तो आपको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब भी आउटसोर्सिंग होती है तो क्या जानकारी इकट्ठा करना है, पॉइंट नंबर वन। फिर आपको बताना है उसके सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, और तीसरा आपको बताना है आपने यूजर एंटिटी में अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करने की बहुत कोशिश की, आपने बहुत कोशिश की, लेकिन यूजर एंटिटी में जो डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल थे उससे आपको जानकारी नहीं मिल रही। उनके पास में अग्रीमेंट अवेलेबल नहीं था, अग्रीमेंट अवेलेबल नहीं था, सिस्टम ओवरव्यू अवेलेबल नहीं था, उनके पास में टेक्निकल मैनुअल नहीं था, उनके पास में यूजर मैनुअल नहीं था, ठीक है, यूजर मैनुअल उनके पास में नहीं था, correct, they were not having this, उनके पास में कोई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट नहीं थी, उसके ऑडिटर की कोई रिपोर्ट नहीं थी, there was no such report from them, internal auditor की कोई रिपोर्ट नहीं थी। तो क्या करेंगे फिर हम लोगों को कुछ एडिशनल प्रोसेस लगानी पड़ेगी। इजी टू डिफिकल्ट मैंने उसको लिखा हुआ है। हम डायरेक्ट सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को कांटेक्ट करेंगे और उनको पूछेंगे, बताओ तेरे कम-, तेरे कंपनी में तुम क्या इंटरनल कंट्रोल सिस्टम लगाते हो, क्या स्टेप्स लगाते हो, तू बता। हम उनके ऑडिटर से टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट मंगवाएंगे, टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट उनके ऑडिटर से टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट मंगाएंगे, ठीक है। आई होप आपको थोड़ी क्लैरिटी है टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट क्या होता है। फिर हम हमारे तरफ से किसी बंदे को बोलेंगे जा, जा हैदराबाद में प्रोसेसिंग हो रही है, जा हैदराबाद में प्रोसेसिंग हो रही है, जाकर देख वहां पे क्या काम हो रहा है। और अगर ज्यादा ही लगा तो हम लोग खुद विजिट करेंगे सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। सबसे आसान उनको कांटेक्ट करना, उससे थोड़ा और मुश्किल उनसे टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट, और थोड़ा मुश्किल किसी और को अपॉइंट करना, सबसे मुश्किल विजिट करना। गाइज ये बहुत प्यारा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या जानकारी इकट्ठा करना, कहां से जानकारी इकट्ठा करना, और अगर यूजर एंटिटी में बैठकर आपको सफिशिएंट इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही तो क्या एडिशनल audit प्रोसेस परफॉर्म करना। इसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, इसके आने के चांसेस बहुत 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 ज्यादा है, ठीक है। बस आखिरी question, then we are through. आखिरी क्वेश्चन दोस्तों, then we are through with this, ठीक है। आपका एस ए फोर जीरो टू, आपका एस ए फोर जीरो टू के अंदर, फोर जीरो टू के अंदर टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट, ठीक है, बहुत सिंपल सा है, बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन ड्राफ्ट किया है। और देखो मॉक मॉक में घूम रहा है, बहुत ही ज्यादा मॉक मॉक में घूम रहा है, ठीक है। सुन लीजिए, बहुत प्यारा है। ऑडिटर ने अपनी audit रिपोर्ट बनाई, ऑडिटर ने अपनी audit रिपोर्ट बनाई और ऑडिटर ने अपनी audit रिपोर्ट बनाई और वो अनमॉडिफाइड रिपोर्ट है, अनमॉडिफाइड रिपोर्ट है, it is unmodified report, clean report है। एक जूनियर ने रिपोर्ट के अंदर रेफरेंस दिया है कि इस साल audit करते वक्त सर्विस ऑर्गेनाइजेशन जो का जो ऑडिटर था उसकी टाइप वन या टाइप टू रिपोर्ट हमने यूज की है, उसका रेफरेंस दिया हुआ है। सीनियर बोलता है हमारी रिपोर्ट है, सिर्फ हमारा ही नाम होना चाहिए, किसी और के रिपोर्ट का रेफरेंस नहीं होना चाहिए। Modify the report, modify the report मतलब मॉडिफाई ओपन नहीं बोल रहा है, मॉडिफाई द रिपोर्ट मतलब भाई साहब तू वो चेंज कर दे, वो चेंज कर दे, ठीक है, तू चेंज कर दे उसको, रिमूव कर दे वो नाम, रिमूव कर दे वो नाम, वो नाम मत डालो, ठीक है। इसमें और एक चीज बोली है, हमने हमारा काम सामने वाले को दिया, उसको बोलते हैं सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन ने अपना काम और आगे किसी को दिया, उसको बोलते हैं सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। सब सर्विस, मैंने पेरोल का काम सामने वाले को दिया, सामने वालों ने पेरोल के में से टीडीएस का काम सामने वाले ने किसी और को दिया, उसको बोलते हैं सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, एनीवेज उसका भी रेफरेंस दिया वो मुद्दा नहीं है, उसका भी रेफरेंस दिया वो मुद्दा नहीं है। मुद्दा ये है, मुद्दा ये है कि रेफरेंस का क्या होगा। बहुत सिंपल सिंपल से, एक मिनट दोस्तों, मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये रेफरेंस आएगा नहीं आएगा। ठीक है, हमारे जो कॉन्सेप्ट नंबर दिए वहां पर भी है। रिपोर्टिंग के बारे में एकदम सिंपल बात लिखी है, आप audit करने गए, अगर आपको सफिशिएंट अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है, you are not getting sufficient appropriate information about the outsourcing और उससे रिलेटेड चीजों की, तो आप क्वालिफाइड डिस्क्लेमर दोगे, simple. If you are unable to obtain sufficient appropriate information. अगर आप अनमॉडिफाइड रिपोर्ट देते हो तो अनमॉडिफाइड रिपोर्ट में कोई जस्टिफिकेशन नहीं देना पड़ता, कोई खास रीजन नहीं देना पड़ता, कोई रेफरेंस देने की जरूरत नहीं है, कोई रेफरेंस देने की जरूरत नहीं है, no need to give reference of any kind. Unmodified तो वो जो केस में बोला है बिल्कुल सही बोलता है सीनियर, अगर अनमॉडिफाइड रिपोर्ट देते हो कोई रेफरेंस देने की जरूरत नहीं। अगर आप मॉडिफाई कर रहे हो, अगर आप मॉडिफाई कर रहे हो, क्वालिफाई कर रहे हो, एडवर्स दे रहे हो, ठीक है, डिस्क्लेमर दे रहे हो, अगर आप मॉडिफाई कर रहे हो तो आपको रेफरेंस देना चाहिए कि मैं इस रिपोर्ट के बेसिस पे मैं मॉडिफाई कर रहा हूं, ये रिपोर्ट के अंदर कुछ ऐसी बातें लिखी है उसके बेसिस पे मैं मॉडिफाई कर रहा हूं, उसका रेफरेंस दे सकते हो, उसके रिलेवेंट आप डिटेल्स भी बिल्कुल दे सकते हो। तो जब आप मॉडिफाई करते हो तो टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट को आप रेफर कर सकते हो, नहीं तो टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट को आपको रेफर करने की जरूरत नहीं है। Type one type two report service organisation का जो ऑडिटर है वो जो रिपोर्ट बनाकर भेजता है उसको टाइप वन टाइप टू रिपोर्ट हम लोग बोलते हैं। ठीक है, अब यहां पे मॉडिफाइड है तो रेफरेंस आपको देना है, लेकिन रेफरेंस देने के बाद में भी ऑडिटर की जिम्मेदारी जो थी वही रहेगी, उसकी जिम्मेदारी कहीं पर भी कम नहीं होती, उसकी जिम्मेदारी कहीं पर भी कम नहीं होती। तो बहुत प्यारी चीज थी, ये क्वेश्चन बार बार घूम घूम कर आ रहा है, बहुत प्यारी चीज है, ये क्वेश्चन बार बार घूम घूम कर आ रहा है। आपके दिमाग में क्लैरिटी होनी चाहिए कि मैं तीन बातें, तीन बातें, मैं तीन बातें क्लैरिफाई करूंगा, तीन बातों पे मैं फोकस करूंगा। ठीक है guys, we are through with this also. ठीक है, we are through with lot of sections today also, lot of essays today also. तो हम लोगों ने, ठीक है, हम लोगों ने, हम लोगों ने बड़ा प्यारा, हम लोगों ने बड़ा प्यारा, ठीक है, We are through with lovely questions of chapter number one, lovely questions of chapter number one, जिसमें SQC 1 और SA 220 थे। बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चंस थे, बड़े बड़े प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट्स थे। बार बार उसको करते जाइए, आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। चैप्टर नंबर 2 में हम लोगों ने बहुत प्यारी चीजें कवर की। हमने SA 240 कवर किया, SA 250 कवर किया, SA 266 कवर किया, 260 कवर किया, SA 299 कवर किया और उसके बाद में 402 कवर किया। 5 स्टैंडर्ड्स हमने वहां पे कवर किए, वो भी हमने कवर कर दिया। इन टोटलिटी, इन टोटलिटी अभी तक हम लोगों ने 34 क्वेश्चंस, अभी तक हम लोगों ने 34 क्वेश्चंस हम लोगों ने, आ, हम लोगों ने कवर किए हुए हैं। ठीक है, अभी भी मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा मैं अभी लेकर के मैं और कुछ चीजें मैं क्लियर, और कुछ चीजें मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। मैं चलो कोशिश करता हूं कि मैं 40 क्वेश्चन तक लेकर चला जाऊं और 6 क्वेश्चंस कर लूं, 40 क्वेश्चन तक मैं लेकर चला जाऊं। लेकिन जो मुझे समझ में आ रहा है, जो मुझे समझ में आ रहा है कि हमको जो टाइम है वो थोड़ा ज्यादा लग रहा है, हमको जो थोड़ा टाइम है हमको ज्यादा लग रहा है। मैं पहले 250 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर चल रहा था, उसके हिसाब से मैंने प्लानिंग की थी, उसके हिसाब से मैं आगे बढ़ रहा था, ठीक है। लेकिन फिर मैंने देखा कि ज्यादा क्वेश्चंस कराने की जरूरत है क्योंकि इंपॉर्टेंट लिस्ट मेरी बढ़ चुकी है, तो हमको कुछ मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे। जो हमारा Telegram, जो हमारा, ठीक है, अब मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आप लोग, अ, Telegram के ऊपर मुझसे कनेक्टेड रहिए, Telegram चैनल के ऊपर कनेक्टेड रहिए। मैं जल्दी इसके बारे में कुछ सोचूंगा कि हाउ टू, ठीक है, कैसे इसको हम लोग हैंडल करें, how to handle this situation. हो सकता है कि हम लोग, हो सकता है कि हम लोग, अ, टाइम को थोड़ा सा बढ़ा दे, टाइम को थोड़ा सा बढ़ा दे, हो सकता है, नॉट नेसेसरी, क्योंकि क्या मेरे ऊपर भी बहुत ज्यादा वर्कलोड आता है फिर, ठीक है। आपकी मैं हिंदी की बैच लेता हूँ, मैं इंग्लिश की बैच लेता हूँ और उसके बाद में मैं इंटर का भी रिवीजन करवा रहा हूँ। तो अभी मेरे ऊपर तीन चीजें चल रही है, तीन चीजें चल रही है और ये तीनों की तीनों चीजें बहुत हाई एनर्जी में, बहुत हाई स्पीड में पढ़ानी पड़ती है। तो it puts loads of pressure, it puts loads of pressure on me also. तो मुझे वो प्रेशर भी हैंडल करना पड़ता है और लेक्चर अच्छे स्पीड में बने वो भी मुझे ध्यान रखना पड़ता है ताकि रिवीजन में ये बहुत ज्यादा काम आ सके, मल्टीपल रिवीजन में काम आ सके, ठीक है। Now keeping all this factors, तो Telegram में कनेक्टेड रहिए, मैं कुछ ना कुछ जरूर करूंगा इसमें। आइए दोस्तों फटाफट और 6 क्वेश्चन टारगेट करते हैं। Come on come on come on come on come on come on, 6 question और टारगेट करते हैं, फिर आगे की बात हम आगे सोचेंगे। आइए, ठीक है। आ, हमारा chapter number 3, chapter number 3 plan, audit planning, APSE audit planning strategy and execution के ऊपर है। आइए तो दोस्तों ऐसा है कि पहले हम लोग स्ट्रेटेजी बनाते हैं और फिर हम लोग audit प्लान बनाते हैं। ब्रॉड गाइडलाइंस audit कैसे करना उसको audit स्ट्रेटेजी बोलते हैं, और डिटेल audit कैसे कर, detail step by step audit कैसे करना उसको हम audit प्लान बोलते हैं। नाउ अब आपके एसे के अंदर टर्मिनोलॉजी है ओवरऑल audit स्ट्रेटेजी और audit प्लान। आपकी जो ट्रेडिशनल थ्योरी है, आपकी जो ट्रेडिशनल थ्योरी है, जो देसी थ्योरी है, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के पहले की थ्योरी है, वहाँ पे वर्ड्स क्या है, ओवरऑल audit प्लान। वो लोग ओवरऑल audit स्ट्रेटेजी नहीं बोलते, वो लोग ओवरऑल audit स्ट्रेटेजी नहीं बोलते, they don't use word overall audit strategy, they use word overall audit plan, लेकिन दोनों का मतलब एक ही है। फिर audit प्लान वर्ड वो लोग यूज नहीं करते, audit प्रोग्राम वर्ड यूज करते, लेकिन दोनों का मतलब सेम है। ठीक है, चलो ये मैंने पहला क्लैरिटी दे दिया। अब यहाँ पे अगर आपको ओवरऑल audit स्ट्रेटेजी बनानी है तो कौन से मुद्दों के लिए तुमको स्ट्रेटेजी बनानी होगी, कौन से मुद्दों के लिए तुमको स्ट्रेटेजी बनानी होगी, कौन से फैक्टर्स के लिए तुमको स्ट्रेटेजी बनानी होगी, कौन से फैक्टर्स ध्यान में रख के तुमको स्ट्रेटेजी बनानी होगी। ठीक है, या फिर ऐसा पूछते steps involve in formulating audit strategy. भाई स्टेप्स, ऐसे कोई स्टेप्स नहीं होते, वापस कौन से फैक्टर्स पे आपको फोकस करना है वही होता है, ऐसे कोई अलग से स्टेप नहीं होते, ऐसे अलग से कोई स्टेप, ऐसे अलग से कोई स्टेप नहीं होते, कौन से फैक्टर्स के लिए आपको स्ट्रेटेजी बनानी है। एक शॉर्टकट यहाँ पे दिया हुआ है, R C R P F, R S R P F, ऐसे स्ट्रेटजी दिया हुआ है। एक रोज करके इस बार टाइटेनियम में रोज करके हम लोगों ने, ठीक है, आपका शॉर्टकट बना के रखा हुआ है। क्या कॉन्सेप्ट नंबर था, A P S C dot one eighty, A P S E dot one eighty, आ गए हम लोग इसके ऊपर, A P S C dot one eighty. आइए, जब आपको ओवरऑल audit स्ट्रेटेजी बनानी होती है, ये फैक्टर्स के लिए आपको स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। ठीक है, आर स्टैंड फॉर रिसोर्सेज, आपको रिसोर्सेज की प्लानिंग करनी पड़ती है, आपको कितने टीम मेंबर लगेंगे, कितने सीनियर लगेंगे, कितने जूनियर लगेंगे, कितने टाइम के लगेंगे, इसकी स्ट्रेटेजी आपको बनानी पड़ती है। ओ स्टैंड फॉर ऑब्जेक्टिव, आपका ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है, क्लियरली डिफाइन करना पड़ता है कि भाई आपको फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क के हिसाब से ओपिनियन देना है, आपको कंप्लायंस के हिसाब से फ्रेमवर्क, ओवरऑल ऑब्जेक्टिव आपको लिखना पड़ता है, ओवरऑल ऑब्जेक्टिव आपको लिखना पड़ता है, क्या फॉर्मेट में आप रिपोर्ट दोगे, कब आप रिपोर्ट दोगे, वो लिखना पड़ता है। इसके अलावा कम्युनिकेशन, विद इन टीम कैसे कम्युनिकेशन होगा, टीम के बाहर दूसरे ऑडिटर से कैसे कम्युनिकेशन होगा, इंटरनल ऑडिटर से कैसे कम्युनिकेशन, उसकी तो रिपोर्टिंग ऑब्जेक्टिव्स एंड कम्युनिकेशन की स्ट्रेटेजी बनती है। स्कोप, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द असाइनमेंट, आपको कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द असाइनमेंट समझने पड़ते हैं, आप, आपको कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द असाइनमेंट समझने पड़ते हैं, आपको इंडस्ट्री को समझना पड़ता है, धंधे को समझना पड़ता है, ठीक है, वो उनका लीगल फॉर्म जो है उसको समझना पड़ता है, वो कैसे काम कर रहे हैं उसको समझना पड़ता है, उसको देख करके आपको आपका स्कोप तय करना पड़ता है, रेंज ऑफ एक्टिविटीज आप क्या परफॉर्म करोगे।
आप टेस्ट ऑफ कंट्रोल ज्यादा परफॉर्म करोगे कि आप सब्सटेंटिव audit प्रोसेस ज्यादा परफॉर्म करोगे, आप ऑटोमेटेड चेकिंग ज्यादा करोगे कि आप मैनुअल चेकिंग ज्यादा करोगे। स्कोप, स्कोप को लेकर आपको स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। एफर्ट्स, फैक्टर्स जिसका बहुत बड़ा इंपैक्ट है on efforts of the audit team, ठीक है। स्ट्रेटेजी बनाते वक्त हम लोग मटेरियलिटी लेवल तय करते हैं, इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट है for efforts of the audit team. अगर मटेरियलिटी लेवल कम कर दोगे तो छोटी मोटी चीजों को भी बहुत चेक करना पड़ता है, एफर्ट्स बढ़ जाते हैं एंड वाइस वर्सा, ठीक है। audit रिस्क आपको तय करना पड़ता है, audit रिस्क कम कर दोगे तो मेहनत बढ़ जाती है एंड वाइस वर्सा। फिर evaluation, preliminary engagement activity, preliminary planning के पहले जो आप प्रीलिमिनरी एंगेजमेंट एक्टिविटी करते हो, क्लाइंट के सामने आमने सामने बैठते हो, सोचते हो असाइनमेंट लेना कि नहीं लेना, एथिकल रह पाएंगे नहीं रह पाएंगे, एंगेजमेंट लेटर साइन करते हो, उसमें से क्या सीखा उसको लेकर भी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। तो स्ट्रेटेजी जब बनाते हैं तो ये बातों के लिए स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। आपके रिसोर्सेज के लिए स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है, रिपोर्टिंग ऑब्जेक्टिव्स और कम्युनिकेशन की स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है, असाइनमेंट को समझ के स्कोप को लेकर स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है, स्कोप तय करना पड़ता है, एफर्ट्स, एफर्ट्स पे इंपैक्ट डालने वाले फैक्टर्स की स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है, इवैल्यूएट करके प्रीलिमिनरी एंगेजमेंट एक्टिविटी इवैल्यूएट करके स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। कोई भी शॉर्टकट यूज करो, ये रोज वाला शॉर्टकट यूज करो, आप ये रोज वाला शॉर्टकट यूज करो, या फिर आप आपका ये जो शॉर्टकट दिया वो यूज करो, इसकी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। बहुत सिंपल है। अगर आपको पूछे फैक्टर्स, आपको पूछे स्टेप्स, तो आपको ये जवाब देना पड़ेगा, इनकी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है, ठीक है। आइए, अरे भाई क्या प्यारा, क्या प्यारा क्वेश्चन पूछा है, क्या प्यारा क्वेश्चन पूछा है, हिला के रख दिया इस क्वेश्चन ने मेरे को, हिला के रख दिया इस क्वेश्चन को मेरे, इस, इस क्वेश्चन ने मेरे को, ठीक है। क्या क्वेश्चन है प्यारा, आइए, ठीक है। अरे क्या हुआ भाई, क्या हुआ भाई, ठीक है। सीए प्रद्युम्न is planning for audit, plan बना रहा है, प्लानिंग फॉर audit. भाई इसने तो, इस क्वेश्चन ने मुझे हिला के रख दिया भाई। क्या इंस्टीट्यूट ने प्यारा, क्या इंस्टीट्यूट ने प्यारा कॉन्सेप्ट तय किया, क्या बताऊं मैं आपको। बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट इंस्टीट्यूट ने, इंस्टीट्यूट ने लिया है, इतना गहरा खींच के मारा है कि भाई देखकर मैं हिल गया, देखकर मैं हिल गया दोस्तों, ठीक है। स्ट्रेटेजी के बारे में बात की, प्लान के बारे में मैंने बात नहीं की क्योंकि वो क्वेश्चन सिलेक्ट नहीं हुआ, लेकिन प्लान आपको बता दूं। आपको पहला प्लान बनाना पड़ता है रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर का। कंपनी में जाके जानकारी कौन इकट्ठा करेगा, धंधे को कौन समझेगा, उसका प्लान आपको बनाना पड़ता है। You have to make plan for that. वहां से आपको रिस्क मिलती है। फिर रिस्क मिलने के बाद आपको प्लान बनाना पड़ता है फर्दर audit प्रोसीजर का। फर्दर audit प्रोसीजर मतलब टेस्ट ऑफ कंट्रोल और सब्सटेंटिव audit प्रोसीजर्स। फिर जरूरत पड़ने पे आपको और प्लान बनाना पड़ता है। तो आपको तीन तरह के प्लान बनाने पड़ते हैं, आपको तीन तरह के प्लान बनाने पड़ते हैं। रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर का प्लान, फिर फर्दर audit प्रोसीजर का प्लान, उसके बाद में अदर audit प्रोसीजर का प्लान।
ठीक है। और ये जब प्लान बनाते हैं, प्लान डिटेल में होता है, इसमें नेचर, टाइमिंग और एक्सटेंट होता है। नेचर ऑफ audit प्रोसीजर क्या परफॉर्म करेंगे, क्या हम लोग इंक्वायरी यूज करेंगे, ऑब्जर्वेशन यूज करेंगे, क्या यूज करेंगे, नेचर बताना पड़ता है। टाइमिंग कब करेंगे, मंथ एंड पे करेंगे, क्वार्टर एंड पे करेंगे, हाफ ईयर एंड पे करेंगे, ईयर एंड पे। टाइमिंग, एक्सटेंट, एक्सटेंट मतलब कितने डिटेल में हम चेक करेंगे, कितने डिटेल में हम चेक करेंगे, ये भी तय करना पड़ता है। जब प्लान बनता है तो जब प्लान बनता है तो तीन चीजों के लिए प्लान बनता है और ये तीन चीजों के एनटीई हम लोग तय करते हैं, नेचर, टाइमिंग, एक्सटेंट हम लोग तय करते हैं, नेचर, टाइमिंग, एक्सटेंट, ठीक है। यहां पे इसने बोला है कि एक बंदे ने प्लानिंग की, एक बंदे ने प्लानिंग की, ठीक है, और प्लानिंग करते वक्त उसने लिस्ट ऑफ वेरियस प्रोसीजर्स, क्या-क्या प्रोसीजर्स लगाना है वो तय करे, मतलब नेचर ऑफ चेकिंग उसने तय कर लिया, ठीक है। इसने अपने माइंड में अबाउट सैंपल साइज, इसने बोला कि मैं सैंपल साइज जो है जब मैं प्रोसीजर परफॉर्म करूंगा तभी मैं तय कर लूंगा, अभी नहीं करता हूं। भाई साहब इंस्टीट्यूट ने गेम खेल डाला इस पे। इंस्टीट्यूट ने बोला, इंस्टीट्यूट ने बोला प्लानिंग करते वक्त हमको तीन बातें तय करनी पड़ती है, nature of checking, timing of checking, extent of checking. Extent of checking मतलब सैंपल साइज कितना होना चाहिए वो। इस बंदे ने प्लानिंग बनाते वक्त सैंपल साइज कितना होता है वो तय ही नहीं किया, उसने बोला बाद में सोचूंगा इसके बारे में। अरे भाई स्ट्रैटेजी में ब्रॉड पॉइंट्स होते हैं, स्ट्रैटेजी में ब्रॉड पॉइंट्स होते हैं, प्लानिंग के अंदर डिटेल्ड डेप्थ में पॉइंट्स होते हैं, प्लानिंग के अंदर डिटेल्ड में डेप्थ में पॉइंट्स होते हैं। इंस्टीट्यूट ने गेम खेल डाला, इंस्टीट्यूट ने बोला भैया ऐसे 300 एप्लीकेबल, देखो उसका एनालिसिस दिया मैंने। इंस्टीट्यूट ने बोला है कि भाई ऐसे 300 एप्लीकेबल है, आपको बताना पड़ेगा तीन चीजों के प्लान बनते हैं और उसमें आप नेचर, टाइमिंग, एक्सटेंट तय करते हो, ठीक है सर। ये ऊपर इंस्टीट्यूट का आंसर, नीचे मैंने आंसर दिया। Extent of audit procedure, extent मतलब डिटेल में आपको तय करना पड़ता है, डिटेल में तय करना पड़ता है क्या चेक करें, कैसे चेक करेंगे, ठीक है। अगर ये इसने प्लानिंग करते वक्त सैंपल साइज तय नहीं किया, मतलब उसने एक्सटेंट तय नहीं किया, मतलब वो एनटी बराबर नहीं बना रहा है, it he is not following S A 300। भाई साहब क्या खींच के मारा है, क्या खींच के मारा है। सैंपल साइज तय नहीं करना मतलब एक्सटेंट तय नहीं करना, मतलब एनटीई बराबर नहीं बनाया, मतलब तूने प्लानिंग बराबर नहीं की। भाई क्वेश्चन देख के घबराइए मत, ठीक है, क्वेश्चन देखकर घबराइए मत, क्वेश्चन देख के घबराइए मत। मेरे को पता है क्वेश्चन देखकर आप लोग इससे सीखिए। मैं आपको बता रहा हूं इंस्टीट्यूट इसमें से ही पूछने के, जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, जो स्मार्ट बच्चे होते हैं, वो क्या बोलते हैं, मेरे हाथ में क्या है, मेरे हाथ में यह है कि मेरी जो कॉन्सेप्ट बुक है उसमें से मैं कॉन्सेप्ट कर लूं जिसमें मैं कंफर्टेबल हूं। जितने क्वेश्चंस मुझे मिलेंगे उतने मैक्सिमम क्वेश्चन की जितनी मैं प्रैक्टिस कर सकता हूँ कर लूं। और मैं आपको बताता हूँ इसमें से घूम फिर के आना है। कुछ बच्चे बोलेंगे बस ये एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला है, मैं तो जीत गया, बोले यही क्वेश्चन आने वाला है। कुछ बच्चे बोलेंगे भाई साहब इतना डेप्थ में पूछा है न जाने और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछूंगा। वो बच्चे बहुत सफर करते हैं, मेंटली बहुत सफर करते हैं। और यही डिफरेंशिएट करती है, यही डिफरेंशिएट करता है एक हाई एनर्जी वाले बच्चों में और एक लो एनर्जी वाले बच्चों में। जो हाई एनर्जी वाले बच्चे होते हैं वो मस्त चलते हैं, भाई क्या क्या मैं मजे ले सकता हूँ उसके बारे में सोच के चलते हैं। और फिर नहीं तो फिर लो एनर्जी में तो भैया फिर कुछ नहीं होता। ठीक है, किसी ने चैनल का नाम पूछा है audit गुरु, ठीक है, audit Guru, audit Guru, audit Guru Telegram, ठीक है, CA Ravi Taori, audit Guru, CA Ravi Taori, ये Telegram चैनल आपको मिलेगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, लेक्चर खत्म होने के बाद मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। आइए, क्या रिलेशनशिप है audit स्ट्रेटेजी, audit स्ट्रेटेजी और audit प्लान के बीच में? आंसर थोड़ा सा हमने चेंज कर दिया, मॉडल के हिसाब से थोड़ा सा चेंज किया हुआ है। आपको क्या बताना है, जनरल रिलेशनशिप, पहले स्ट्रेटेजी बनती है फिर प्लान बनता है, पहले स्ट्रेटेजी बनती है फिर प्लान बनता है, ठीक है, पहले स्ट्रेटेजी में चेंजेस होते हैं फिर प्लान में चेंजेस होते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। कभी-कभी पहले प्लान बदलता है, कभी-कभी हम बोलते हैं एक काम कर, दो बंदे को लगा, दो दिन थोड़ा स्टडी कर ये ब्रांच को, हो सकता है इसमें फ्रॉड हो सकता है, उसके बाद हम स्ट्रेटेजी बदलेंगे। कभी-कभी ऐसे भी होता है कि पहले हम प्लान बदलते हैं और उसके बाद में फिर हम स्ट्रेटेजी चेंज करने का सोचते हैं। जो भी हो, दोनों क्लोजली कनेक्टेड है। यहाँ पे इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, यहाँ पे इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, मॉड्यूल में एक एग्जाम्पल दिया। मॉड्यूल में ऐसा एग्जाम्पल है कि इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक मिले, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक मिले तो उस एरिया की रिस्क को बढ़ाना पड़ेगा, स्ट्रेटेजी में रिस्क को बढ़ाना पड़ेगा, audit प्लान में audit प्रोसीजर को बढ़ाना पड़ेगा। अगर इंटरनल कंट्रोल्स वीक मिल रहे हैं तो वहां पे गलती होने के चांसेस है। स्ट्रेटेजी के अंदर रिस्क को बढ़ा दो, audit प्लान के अंदर audit प्रोसीजर्स को बढ़ा दो। एकदम सिंपल है, both are closely connected. Strategy बदलेगी तो प्लान भी बदलेगा। और हमेशा जब भी आप स्ट्रेटेजी और प्लान बनाएं, मटेरियल एरियाज के ऊपर ज्यादा ध्यान दे, उसके लिए ज्यादा चीजें करो। इमटेरियल एरिया के बारे में आप छोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको पहले जनरल रिलेशन बताना है कि जनरल क्या रिलेशन है, एक्सेप्शन के बारे में समझाना है, क्लोज कनेक्शन है आपको समझाना है, एग्जाम्पल आपको बताना है, सिंपल सा कंट्रोल्स वीक मिले तो रिस्क बढ़ानी पड़ रही है, और मटेरियलिटी, ठीक है, मटेरियलिटी को ध्यान में रख के सब चीजें करनी पड़ेगी, ये आपको बताना है। भाई साहब मई 22 आरटीपी में डाल दिया इसको, मई 22 आरटीपी में डाल दिया इन्होंने इसको, तो इंपॉर्टेंट तो बनेगा ही ना भाई दोस्तों, इंपॉर्टेंट तो बनेगा ही बनेगा।
ठीक है, आइए हम लोगों ने अभी तीन क्वेश्चन कर लिए और तीन क्वेश्चन फटाफट फटाफट तीन क्वेश्चन कर लेते हैं, फटाफट फटाफट तीन क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं। ठीक है, अरे भाई साहब बहुत ही बहुत ही प्यारा केस मॉडल अभी नए मॉडल में आया, बहुत ही प्यारा केस, नवंबर 18 आरटीपी का था, वापस एंट्री हुई है न्यू कोर्स में, वापस एंट्री हुई है इस क्वेश्चन की, न्यू कोर्स में वापस एंट्री। क्या पूछने का तरीका है, क्या पूछने का तरीका है, पूछने का तरीका ही लाजवाब है दोस्तों। ठीक है, तो एक एक मैडम है, निकिता मैडम, निकिता मैडम है, निकिता मैडम एक एनजीओ का audit कर रही है, Non-profit ऑर्गेनाइजेशन का audit कर रही है, audit कर रही है। और उन्होंने इस बार देखा कि फॉरेन डोनेशन है, फॉरेन डोनेशन है, फॉरेन डोनेशन है तो एफसीआरए है, फॉरेन करेंसी रेगुलेशन नहीं, फॉरेन, ठीक है, फॉरेन करेंसी रेगुलेशन है, foreign contribution, foreign contribution regulation act, जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन बहुत बढ़ गए, तो इन्होंने फॉरेन कंट्रीब्यूशन एफसीआरए एक्ट के कंप्लायंस के लिए, फॉरेन कंट्रीब्यूशन के लिए इन्होंने बहुत सारी audit प्रोसीजर्स लगा दी, इन्होंने बहुत सारी audit प्रोसीजर्स लगा दी। ठीक है, कई राउंड ट्रिपिंग, राउंड ट्रिपिंग मतलब पैसा इंडिया से बाहर गया और वापस डोनेशन बन के आया। पॉलिटिशियंस ऐसा करते हैं, करप्शन से पैसा बाहर लेकर जाते हैं और वापस एनजीओ में डोनेशन करके लेकर आते हैं। राउंड ट्रिपिंग तो नहीं है, पैसा जाना और वापस आना उसको राउंड ट्रिपिंग बोलते हैं, अपना ही पैसा गया और वापस आया, ऐसा तो नहीं उसने चेक किया। लेकिन ठीक है, शी इज डॉक्यूमेंटेड, क्या क्या प्रोसेस परफॉर्म की वो भी लिखा हुआ है। शी डजंट नीड टू, यहां पे she doesn't feel need for putting into writing about how she plan the whole exercise. भाई साहब ये बंदी, ये बंदी audit करने जा रही है, ये बंदी audit कर रही है, audit जो परफॉर्म किया उसको लिख भी रही है, लेकिन ये बंदी कोई प्लानिंग का डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर रही, ये प्लानिंग का डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर रही है, उसके चेंजेस का डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर रही है। She is not documenting the plan and she is not documenting the strategy. ठीक है, अब इसके अंदर, इसके अंदर बहुत सिंपल है, आपको बताना है, ऐसे 300 बोलता है, ऐसे 300 बोलता है कि आपको डॉक्यूमेंट करना पड़ता है, जो भी audit स्ट्रेटेजी उसको डॉक्यूमेंट करना पड़ता है। स्ट्रेटेजी का मतलब समझाते हैं, जितने भी ब्रॉड गाइडलाइंस है, जितने भी की डिसीजंस है audit प्रोसेस को लेकर, ठीक है, आप वो एक एक लाइन, एक एक, एक ही लाइन में लिख दो, रिसोर्सेस को लेकर, ऑब्जेक्टिव कम्युनिकेशन को लेकर, आपके स्कोप को लेकर, आपके चीजों को लेकर, जितने भी इंपॉर्टेंट बड़े डिसीजन है, ब्रॉड डिसीजंस है, इन सबको डॉक्यूमेंट करना मैंडेटरी है। audit प्लान को डॉक्यूमेंट करना, उसमें भी डिटेल दे दो, nature, timing, extent of risk assessment procedure, nature, timing, extent of further audit procedure, nature, timing, extent of other audit procedure, तीन तरह के प्लान बनते हैं, उसका भी डॉक्यूमेंटेशन मैंडेटरी है। अगर कोई चेंजेस होते हैं, कोई न्यू इंफॉर्मेशन मिलती है और वो न्यू इंफॉर्मेशन की वजह से चेंजेस होती है स्ट्रेटेजी और प्लान में, उसको भी डॉक्यूमेंट करना जरूरी है। तो ये मोहतरमा बिल्कुल गलत कर रही है, इन्होंने स्ट्रेटेजी और प्लान को डॉक्यूमेंट नहीं किया, बिल्कुल गलत किया, उसके चेंजेस को डॉक्यूमेंट नहीं किया, बिल्कुल गलत किया। It's a non compliance of SA 300। Audit process perform करो, लेकिन आपका स्ट्रेटेजी प्लान भी डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अच्छा लगा मेरे को, अच्छा मतलब अच्छा है, कोई बच्चा बोलेगा ठीक है ना यार, सब कुछ तो कर लिया, क्या अरे नहीं बेटा जी, नहीं बेटा जी, नहीं बेटा जी, यहाँ पे इसने करना चाहिए था। ठीक है, चार क्वेश्चन हो गए, दो और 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 दो और। ठीक है, वापस नए स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, नए स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, बड़ा लाजवाब क्वेश्चन है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। ठीक है, आइए फटाफट। एक एक क्लाइंट है जो कमोडिटी ट्रेडिंग कर रहा है, फ्यूचर्स, कमोडिटी फ्यूचर्स आपने सुना होगा, सोना चांदी तेल, कमोडिटी फ्यूचर्स की बहुत ज्यादा ट्रेडिंग कर रहा है, बहुत ज्यादा ट्रेडिंग कर रहे हैं। ये जनरली होता है, कोई उसका ऑफिस कभी विजिट नहीं किया, उसका ऑफिस कभी विजिट नहीं किया, उसका ऑफिस विजिट नहीं किया, उसका काम कभी विजिट नहीं किया। ठीक है, फिर उसके बाद में सिर्फ ईमेल के ऊपर इंफॉर्मेशन लेकर audit कर डाला। चेकलिस्ट के अंदर cost of raw material consume की बातें बोल रही है, भाई कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल कहां से आ गया? वर्किंग पेपर्स के अंदर कोई भी अंडरस्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग की बात नहीं। आइए दोस्तों क्या लिखना पड़ेगा सुनिए। बहुत बेसिकली, बेसिकली मुद्दा यह है, बेसिकली मुद्दा यह है कि उसने धंधे को समझा ही नहीं, उसने धंधे को समझा ही नहीं, धंधे को समझे बिना audit कर डाला। तो आपको बताना है, देखो भाई ऐसे 300 एप्लीकेबल है और उसमें स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है, और स्ट्रेटेजी में साफ-साफ लिखा हुआ है, स्ट्रेटेजी के अंदर, स्ट्रेटेजी के स्ट्रेटेजी के अंदर साफ-साफ बात लिखी हुई है। क्या बात लिखी हुई है? स्ट्रेटेजी के अंदर साफ-साफ बात लिखी है कि आपको कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द एंगेजमेंट समझना पड़ेगा, आपको इंडस्ट्री को समझना पड़ेगा, धंधे को समझना पड़ेगा, कंपनी के माहौल को समझना पड़ेगा, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को समझना पड़ेगा, उसको ध्यान में रखकर आपको स्कोप तय करना पड़ेगा, क्या एक्टिविटी परफॉर्म करोगे, क्या एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करोगे। ठीक है, और आपको डॉक्यूमेंट भी करना पड़ेगा सभी चीजों को। इसके अलावा formulating audit programme, formulating audit programme देसी थियरी है, देसी थियरी में भी लिखा हुआ है audit प्रोग्राम फॉर्मुलेट करने से पहले बिजनेस को समझना पड़ेगा, ऑफिसेज विजिट करनी पड़ेगी, अगर उनका मैन्युफैक्चरिंग का काम है तो फैक्ट्री विजिट करना पड़ेगा, फिर ही audit प्रोग्राम फॉर्मुलेट करना पड़ेगा। तो ऐसे 300 भी बोलता है धंधे को समझना जरूरी है, audit फॉर्मुलेटिंग audit प्रोग्राम वाली देसी थ्योरी भी बोलती है धंधे को समझना जरूरी है। यहां पे, यहां पे साफ-साफ दिख रहा है, ठीक है, यहां पे साफ-साफ दिख रहा है कि इन्होंने धंधे को समझा ही नहीं, नो अंडरस्टैंडिंग बिजनेस, ठीक है, इन्होंने धंधे को समझा ही नहीं है, इन्होंने, इन्होंने कोई विज-, इन्होंने कोई विजिट नहीं, इन्होंने कोई विजिट नहीं किया, कोई धंधे को कुछ भी नहीं समझा, ना इन्होंने चीजों को समझा है बराबर, ना इन्होंने प्रॉपर स्ट्रेटेजी बना के डॉक्यूमेंट किया। इनफैक्ट एक जनरल चेकलिस्ट, कहां मैन्युफैक्चरिंग की चेकलिस्ट लगा दी जो टेलर भी नहीं की, जिसको एक स्टैंडर्ड चेकलिस्ट जो होगी उसको लगा दिया, जिसका जो रेलेवेंट ही नहीं है इस धंधे को, उसको टेलर भी नहीं किया, उसको एडजस्ट भी नहीं किया। ना ये धंधे को समझ रहे हैं, ना ये प्रॉपर स्ट्रेटेजी और प्लान बना रहे हैं, एक जनरल चेकलिस्ट भी गलत तरीके से यूज कर रहे हैं। नॉन कंप्लायंस ऑफ ऐसे 300 है, बराबर audit प्रोग्राम नहीं बनाया।
चलिए, okay guys, we are back, let's see the last question. तो बेसिकली एक मल्टीप्लेक्स है, एक मूवी थिएटर कॉम्प्लेक्स है, एक मल्टीप्लेक्स है, उसका audit प्रोग्राम बनाओ। ये क्वेश्चन कैसे पूछ सकते हैं मेरे को नहीं मालूम। एक जनरल audit प्रोग्राम बनाओ। लेट्स, बहुत आसान है गाइस, फटाफट, बहुत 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 आसान है, दो मिनट के अंदर हो जाएगा। आपको मोटा मोटी समझ लीजिए कि उसका लीगल फॉर्म क्या है, मल्टीप्लेक्स का लीगल फॉर्म क्या है, इज इट अ कंपनी और is it a partnership firm, is it a proprietary firm, क्या है उसका लीगल फॉर्म समझ लीजिए। कंपनी है तो उसका लीगल फॉर्म समझ लीजिए आप, ठीक है, और उसके, अ, आप लीगल फॉर्म समझ लीजिए, उसका एमओए, उसका एओए अच्छे से आप समझ लीजिए, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात आपको मेजर इनकम्स की बात करनी पड़ेगी। आपको मेजर इनकम्स की, बस एकदम टाइम पास बात है। इनकी सबसे मेजर इनकम का किसकी, किसके, sale of tickets, sale of tickets की बात करनी है। Internal control system, internal control system समझ लो सेल ऑफ टिकट्स का। अगर ऑनलाइन बुकिंग होती है तो उसका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम आप समझ लो, ठीक है। बचपन से पढ़ रहे हैं, ठीक है। आपका स्टैंड फॉर्मेट होना चाहिए, टिकट्स पे नंबर प्रिंटेड होने, टिकट्स पे नंबर प्रिंटेड होने चाहिए, हर शो की अलग टिकट होनी चाहिए, उसका कलर अलग होना चाहिए, ठीक है। टिकट जब अंदर कोई जाता है उसकी चेकिंग होनी चाहिए, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम आप समझ लो। फिर इनकी दूसरी बड़ी कमाई आती है एडवर्टीजमेंट से। आप एडवर्टीजमेंट के अग्रीमेंट, एडवर्टीजमेंट के रिकॉर्ड्स आप समझ लो। अगली कमाई आती है इनकी कैफे शॉप से, वो आप समझ लो। खुद का कैफे चला रहे हैं, खुद का कैफे चला रहे हैं क्या, खुद का कैफे चला रहे हैं, किसी को रेंट पे जगह दी है, रेवेन्यू शेयरिंग है, वो समझ लो। और फिर पार्किंग से कमाई होती है, पार्किंग समझ लो। देखो सिंपल, लिसन गाइस, आपको पहले जनरल पॉइंट बताने बहुत ही टाइम पास से उनके लीगल फॉर्म के बारे में, फिर आपको चार मेजर इनकम्स के बारे में बात करनी है। सेल्स की मेजर इनकम, उसके बाद में एडवर्टीजमेंट, उसके बाद में कॉफी शॉप्स की इनकम, उसके बाद में आखिरी में पार्किंग जो टिकट्स होती है, पार्किंग टिकट्स की इनकम, उसके बारे में आपको बात करनी है। फिर आपको एक्सपेंसेस की बात कर रहे हैं, आपका मेजर, ठीक है, payment to distributors, payment to distributor सबसे मेजर, सबसे पे, पे, पेमेंट टू डिस्ट्रीब्यूटर है, हेवी पैसा खर्च करते मूवी खरीदने के लिए, तो आप समझो कितने पेमेंट करके रखा, किसको है, फिक्स पेमेंट्स है, रेवेन्यू शेयरिंग है, उसके बारे में आपको ध्यान देना है। फिर उसके बाद में maintenance of the building is the next thing, and finally आपकी सैलरीज।
बस आप जनरल पॉइंट करो, मेजर इनकम की बात करो, मेजर एक्सपेंस की बात करो, हो जाएगा। दोस्तों अराउंड 40 क्वेश्चंस हुए हमारे, ठीक है, अराउंड 40 क्वेश्चंस हुए दोस्तों। ये क्वेश्चंस अच्छे से कर लो, ये क्वेश्चंस अच्छे से कर लो, प्यार मोहब्बत से कर लो, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस, बहुत प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है। देखो मेरे दोस्त एक बहुत सिंपल सी कहानी मेरे को सुनाते थे, बहुत प्यारी लगती थी। एक छोटा सा बच्चा है, उसको जंगल क्रॉस करना है। एक छोटा सा बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, उसको जंगल क्रॉस करना है, बहुत बड़ा जंगल है, कैसे क्रॉस करेगा, ठीक है। टॉर्च की लाइट जो है वो बस थोड़ी से दूर पहुंचती है, तो बहुत सिंपल है। उसकी मम्मी उसको बोलती है कि भाई टॉर्च की लाइट जहां तक जा रही है वहां तक चल ले बेटा, आगे का रास्ता अपने आप बनता जाएगा। जितने क्वेश्चंस, बिल्कुल चिंता मत करिए, टेंशन मत लीजिए, इतने प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, जितने क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ पहले उसको अच्छे से कर लीजिए, उसको अच्छे से कर लीजिए, क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए, कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लीजिए, उसको क्वेश्चन की आत्मा समझिए, आंसर की आत्मा समझिए, उसको पॉलिश कर लीजिए, ठीक है, उसको, उसको आप पॉलिश कर लीजिए, पॉलिश दैट फर्स्ट। उसके बाद में टाइम मिलेगा तो और क्वेश्चंस कर लेंगे, ठीक है, टाइम मिलेगा तो और कॉन्सेप्ट्स कर लेंगे, स्टेप बाय स्टेप चलिए। और मोर ऑफन देन नॉट आप बहुत अच्छी तैयारी कर लेते हो, एग्जाम अच्छी चले जाती है, पॉजिटिव रिजल्ट आ जाता है दोस्तों। चलिए मैं audit गुरु Telegram चैनल पे अनाउंसमेंट कर दूंगा, audit गुरु Telegram चैनल पे। ओके, वापस लैग है, चलिए दोस्तों वापस लैग था, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं audit गुरु Telegram चैनल पे अनाउंसमेंट कर दूंगा अगर हम कुछ भी चेंज कर रहे हैं। Audit गुरु Telegram चैनल के ऊपर आप जुड़ जाइए। Okay guys, over for the, आपको अगर बहुत मजा आया तो वीडियो खत्म होने के बाद में जरूर जरूर कमेंट करिए, सभी लोगों के साथ में इसको शेयर करिए। एंड मैंने आपसे दो ही चीजें मांगी है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब, ये तो करना।